नमस्ते पवनीत सर, कैसे हैं आप?
नमस्कार, thank you जी, बिल्कुल ठीक ठाक, आप बताएं।
बस बिल्कुल बढ़िया। और आपके साथ ये संवाद बहुत समय से कोशिश कर रहे थे, तो आज फाइनली संपन्न हुआ।
हाँ जी, हाँ जी,
बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ पे आने के लिए और हमसे बात करने के लिए।
बिल्कुल thank you जी। हाँ जी,
बहुत सारे एपिसोड्स हैं जो आपके साथ हम करना चाहते हैं, आ, लेकिन आपके पास समय की बहुत कमी रहती है, इसलिए आज जो हम बात करेंगे आ, उसमें हम फोकस करेंगे कि Pakistan और भारत का जो निरंतर युद्ध चल रहा है जब से दोनों देश अलग हुए और उन्नीस सौ सैंतालीस से ही, तो एक फ़ेज़ ऐसा भी आया कि कन्वेंशनल वॉर की जगह Pakistan ने टेररिस्ट जो ग्रुप्स हैं उनको क्रिएट करना और उनको यूज़ करना शुरू किया, जिसको स्ट्रेटजी ऑफ थाउजेंड कट्स बोलते हैं।
हाँ जी।
तो वो इन्होंने एक शुरू किया, शुरुआत की। उसका जेनेसिस क्या था, मतलब क्या रियलाइजेशन हुआ कि ये एक नई स्ट्रेटजी हमको यूज़ करनी चाहिए?
तो हुआ कुछ ऐसा था कि जब 1971 में लड़ाई हुई थी और जब Pakistan का भूगोल बदला था, उसके बाद Pakistan को एक चीज़ अंडरस्टैंड हो गई थी और समझ आ गई थी कि भाई हमें कन्वेंशनली भारत के साथ लड़ाई नहीं लड़नी आगे। और जब से उनको ये समझ आया कि कन्वेंशनल वॉर हमें नहीं करना है इंडिया के साथ, तो उसके बाद अगले चार पाँच साल तो वो इस चीज़ को सोच रहे थे, उनकी ISI, उनकी आर्मी ये सोच रही थी कि हमें इफेक्टिवली फिर करना क्या चाहिए।
हम्म।
लेकिन 1970 का जो दशक था उसमें स्टार्टिंग में अगर Pakistan के दो टुकड़े हुए तो मिडल ऑफ the 1970s में हम कहते हैं कि दूसरी चीज़ जो हुई वो ये थी कि उस समय वियतनाम का युद्ध हार के america वापस जा रहा था, और जब america वापस जा रहा था तो उसको america को बुलाने वाले पाकिस्तानी थे, और उनको बुलाने के दो कारण थे। सबसे पहला कि भाई america उस समय फ्रस्ट्रेटेड था कि भाई सोवियत से थ्रू वो बेसिकली हार चुके थे, और दूसरा था कि वो सोवियत के खिलाफ कुछ करना चाहते थे पर उनको मौका नहीं मिल रहा था। इसके बाद बगल में Pakistan के अफगानिस्तान था, वहाँ पर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी बहुत थी। तो Pakistan ने दो चीज़ें सोची कि भाई इस इंस्टेबिलिटी का फ़ायदा उठाएं और साथ में america को बुला के क्यों ना सोवियत को ड्रैग कर लें अफगानिस्तान में, और america इनडायरेक्टली सोवियत से अपना बदला भी ले ले वियतनाम वाला।
हम्म।
तो उस कॉन्टेक्स्ट में ये हुआ कि फाइनली 1970 के लेटर पार्ट में 77 78 के आसपास इस पूरी प्लानिंग के तहत एक गेम प्लान बनाया गया सऊदी अरेबिया को लेके, america को लेके और Pakistan को लेके कि हमें कुछ भी करना है अफगानिस्तान में, ऐसी इंस्टेबिलिटी पैदा करनी है कि सोवियत को ऐसा एक इंडिकेशन मिल जाए कि भाई america कहीं ना कहीं अफगानिस्तान के ऊपर कंट्रोल करना चाह रहा है।
हम्म।
और अगर ये मैसेज सोवियत तक पहुंच जाता है कि america कंट्रोल करना चाह रहा है अफगानिस्तान के ऊपर, तो उससे कहीं ना कहीं ऐसी परिस्थिति पैदा हो जाएगी कि सोवियत के जितने भी फ्रंटियर एरियाज थे जो सेंट्रल एशिया के हैं, जो आज की डेट में जो बफर बने हुए थे अफगानिस्तान और रशिया के बीच के, तो वो कहीं ना कहीं एक्सपोज हो जाएंगे।
हम्म।
उस एक्सपोजर को रोकने के लिए एक चीज़ ये करी गई कि फिर सोवियत को बुलाया गया।
सोवियत को बुलाया भी इस प्रकार से गया कि america, Pakistan, सऊदी अरेबिया ने मिलकर 1977-78 में इतनी इंस्टेबिलिटी क्रिएट करी अफगानिस्तान में कि 79 में अपने टैंक लेके सोवियत खुद घुस गया। और जब सोवियत घुसा उसके बाद ये परिस्थिति बनी कि अब इनको बेसिकली वहाँ पर सोवियत को ब्लीड करना था, america डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होना चाहती थी।
हम्म।
और उस दौरान america ने एक प्रॉक्सी वॉर जो है वो शुरू करवाई। वो प्रॉक्सी वॉर में अफगानी लड़के थे, उनको पेशावर, क्वेटा बुला के ट्रेनिंग दी जाती थी। ट्रेनिंग में उनको सऊदी के जितने भी ये वहाबी स्कॉलर्स होते थे ये आगे रेडिकलाइज करते थे और उसके बाद वापस भेज के वो सोवियत के खिलाफ लड़ाई लड़ते थे इनडायरेक्टली।
तो ये जो चार्ली विल्सन्स वॉर जो एक मूवी है उसमें दिखाया गया है कि कैसे वो चार्ली विल्सन नाम का सेनेटर होता है यूएस में।
हाँ हाँ, तो वो बेसिकली क्या है कि वो चार्ली विल्सन जो है उसको दिखाना ये लोग चाह रहे थे कि ऑपरेशन साइक्लोन जो शिकागो में प्लान किया गया था, पर वो वैसी चीज़ जाहिर सी बात है कि पिक्चरों में एग्जैजरेट ज़्यादा होती है, <laughs> तो वो वहाँ पर तो कुछ ऐसा दिखाया नहीं उन्होंने, पर रियलिटी ये थी। तो जब ये प्रॉक्सी वॉर 1979 से शुरू हुई, इस प्रॉक्सी वॉर के शुरुआत के बाद एक चीज़ तय हुई कि Pakistan को ये समझ आने लगा कि आने वाले समय में ये प्रॉक्सी वॉर का गेम हम कर सकते हैं भारत के खिलाफ भी।
हम्म। तो रियलाइजेशन वहाँ हुआ उन।
तो ये जो रियलाइजेशन उनको वहाँ से आया, क्योंकि मैंने आपको बताया ना 1971 की लड़ाई के बाद ये लोग ढूंढ रहे थे कि हम करें क्या, तो वो करें क्या की चीज़ की समझ इनको मिल नहीं रही थी।
हम्म।
तो फिर इनको फाइनली ये रियलाइजेशन हुआ कि ये कर सकते हैं हम कि एक प्रॉक्सी वॉर चलाएंगे। प्रॉक्सी वॉर को इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से समझा वहाँ पे america का। इन्होंने पूरे 1980 के दशक में 1979 से लेके आप कह लीजिए कि 1987 तक पूरा जो पीरियड था, इन्होंने पूरे गेम प्लान को अच्छे से समझ के कि कैसे प्रॉक्सी वॉर को क्रिएट किया जाता है, कैसे उसमें रिक्रूटमेंट होती है, कैसे फाइनेंसिंग होती है, क्या कोवर्ट मॉडल्स होते हैं, वो सारी चीज़ जब इन्होंने समझी और साथ में उसका एग्जीक्यूशन Pakistan ने खुद किया, तो इनको ये चीज़ समझ आ गई कि this is where the future with India lies.
But वो जो टूल किट थी इस पूरे प्रोग्राम की वो CIA ने बनाई थी।
हाँ, टूल किट पूरी CIA ने बनाई थी। और सबसे बड़ी बात यह है कि CIA को खुद भी इतनी अकल नहीं थी कि करना क्या है। वो जब वियतनाम से पिट के आए थे तो उनको वहाँ पर पिटाई के दौरान पता चला था कि हम पिटे इसलिए हैं क्योंकि सोवियत उस समय प्रॉक्सी वॉर वियतनाम में कर रहा था। तो बेसिकली ये प्रॉक्सी वॉर का जितना कॉन्सेप्ट है ये मिलिट्री डॉक्ट्राइन्स में रशिया के ओरिजिन से देखा जाता है कि इनका ओरिजिन बेसिकली मिलिट्री डॉक्ट्रिन में रशिया से स्टार्ट होता है, क्योंकि रशिया ने कोवर्ट लेवल पर कम्युनिज्म को प्रमोट करने के लिए ये स्टार्ट किया था और उसके बाद धीरे धीरे उन्होंने वो रेजिम चेंज करने के लिए इसका प्रयोग किया।
ओ। अच्छा। हम्म। हम्म। तो ये जो 87 तक इन्होंने वहाँ पे जो एग्जीक्यूट किया और अ, एक तरीके से यूएसएसआर का बोला जाता है कि डाउनफॉल भी वहीं से शुरू होता है।
हाँ, यूएसएसआर का डाउनफॉल के दो कारण थे कि भाई पहला कारण तो यही हुआ कि वो ब्लीड हुए बहुत बुरी तरह से, तो उससे उनके रिसोर्स जो हैं वो काफ़ी ड्रेन हुए।
हम्म।
दूसरा सबसे बड़ा बोला जाता है कि जब वो वहाँ पर ड्रेन हो रहे थे रिसोर्स, तो america उस समय कोशिश ये कर रहा था कि किसी तरीके से ऐसी परिस्थिति हम सोवियत यूनियन में क्रिएट करें कि हमारा एसेट जो है वो वहाँ का नया राष्ट्रपति बन जाए।
अच्छा।
तो माइकल गॉर्बचेव जब इवेंचुअली नाइनटीन नाइन्टीज़ में आया तो वो उनका एसेट था। तो जिसने फिर फाइनली वो पेरेस्ट्रॉइका ग्लासनॉस्ट से लेके जितने रिफॉर्म्स शुरू करे जो मार्केट ओरिएंटेशन वाले थे।
हम्म।
आज की डेट में भी अगर आप कभी रशिया जाते हो तो अगर सबसे ज़्यादा कोई बदनाम वहाँ का कोई पॉलिटिशियन है तो वो माइकल गॉर्बचेव है।
हम्म।
तो कोई भी बंदा उसको रशिया में पसंद नहीं करता है, क्योंकि सब ये मानते हैं कि उसने जो मदर सोवियत यूनियन थी, जो एक बड़ी टेरिटरी थी, उसको तोड़ने का काम किया है।
हम्म। अच्छा।
तो ये चीज़ है।
अच्छा, Pakistan ने ये रियलाइज़ तो कर लिया और ये सीख भी लिया CIA के छत्र छाया में कि पूरा टूल किट ऐसे बनता है, एग्जीक्यूट ऐसे होता है।
हम्म।
तो क्या उसको मतलब Kashmir वाला तो हमको पता ही है कि भाई देखो उसके बाद Kashmir में जो काम उन्होंने शुरू किया।
आप ये देखो कि इमीडिएटली जैसे ही 1988 में सोवियत विड्रॉ करके जाता है अफ़गानिस्तान से, जिनीवा अकॉर्ड साइन होता है जिसमें ये लोग कहते हैं कि अब सोवियत की अफ़गानिस्तान की लड़ाई ख़त्म, अब अफ़गानिस्तान अपने भरोसे।
हाँ।
उसी समय ये सारे जिहादियों का एक कंप्लीट ट्रांसफ़र जो होता है ये Pakistan कर देता है आपके Kashmir की ओर, क्योंकि तब तक इनको स्किल्स मिल चुके होते हैं, लोग मिल चुके होते हैं, इन्होंने पूरा कैडर क्रिएट कर रखा होता है।
हम्म।
अब इनका सीधा का सीधा ऑब्जेक्टिव होता है replication of the model in Kashmir.
हम्म।
तो 1990 से इस कॉन्टेक्स्ट में हमारा Kashmir में टेररिज्म जो है देखने को दिखता है हमें।
लेकिन क्या उस टूल किट की झलक और उसका इम्प्लीमेंटेशन एटलीस्ट कुछ पार्ट्स में क्या इन्होंने खालिस्तान के प्रोजेक्ट में भी किया आपने?
खालिस्तान का प्रोजेक्ट बहुत अलग है, क्योंकि खालिस्तान में मैं ये नहीं कहूँगा कि ISI ने ये वाला टूल किट अपनाया, क्योंकि खालिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में हमारे खुद के डोमेस्टिक ग्रीवेंसेस थे जिसको उन्होंने एक्सप्लॉइट किया।
हम्म।
और इसको हम लोग इंटेलिजेंस की लैंग्वेज में जब हम बात करते हैं तो हम जनरली इसको बोलते हैं फॉल्ट लाइन।
हम्म।
तो जो शब्द होता है इसके लिए फॉल्ट लाइन होता है कि हर एक देश की फॉल्ट लाइन्स होती हैं, हमारी भी हैं, Pakistan की है, america की है, रशिया की है। तो सबसे बड़ी चीज़ ये थी कि ISI इन कामों में बड़ी प्रोएक्टिव थी कि आपको एक चीज़ समझनी है कि ISI के लिए सबसे बड़ा हेडेक इंडिया है, इंडिया के लिए बहुत सारे हेडेक्स हैं। तो हमारी जाहिर सी बात है कि हमें दूसरों की बहुत सारों की फॉल्ट लाइन्स देखनी है, ISI को सिर्फ भारत की फॉल्ट लाइन देखनी है। तो वो इस कॉन्टेक्स्ट में हमेशा हमसे दो कदम आगे रहेंगे।
हम्म।
तो जाहिर सी बात है कि एक फॉल्ट लाइन हमने बहुत समय से नर्चर की थी खालिस्तान वाली, और ये जो फॉल्ट लाइन नर्चर होती गई इसका कोई समाधान हमने किया नहीं उस समय से लेके मैं कहूँगा कि आज तक फॉर दैट मैटर, तो इसके रिवर्बरेशन हमें आज तक देखने को मिल रहे हैं।
और आगे देखने को मिलेंगे अगर ऐसे ही चलता रहा तो।
ये बिल्कुल मिलेंगे बिकॉज ये जो पूरा प्रोजेक्ट चला खालिस्तान को लेके, उस फॉल्ट लाइन के एक्सप्लॉयटेशन को लेके, मैं हमेशा से एक चीज़ मानता हूँ कि उसमें कभी क्लोजर नहीं आया।
हम्म।
जब तक आप किसी प्रॉब्लम का क्लोजर नहीं करोगे तब तक ये प्रॉब्लम बार बार फुदकती रहेगी। और खालिस्तान का एक ऐसा मसला है, मामला है जो कभी नहीं रुकने वाला, अनलेस कि आप उसको एक स्ट्रेटेजिक थॉट दे के एक पूरी पॉलिसी बना के उसको आप सॉल्व करो। पर वो अभी सरकार की प्रायोरिटी दिखती नहीं है।
हम्म। बिल्कुल। अ, इस पे एक स्पेशल एपिसोड करेंगे जिसमें हम इसके डिटेल में जाएंगे, हिस्ट्री में, ग्रीवियंसेस ऑल्सो, और जो आजकल क्या हो रहा है, क्या कहाँ पे हम खड़े हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
अ, लेकिन वापस इस पे जाते हैं Pakistan पे। उन्होंने जो टेररिस्ट फ्रंट्स जो खोले उनमें उनमें क्या स्ट्रेटेजी, अब ये तो स्ट्रक्चर तो तैयार हो गया, toolkit तैयार हो गई, अब एग्जीक्यूट कौन करेगा?
हम्म। ये जो इनका स्ट्रक्चर था सोवियत वाला जो इन्होंने वहाँ सीखा, उसके बाद इन्होंने जब Kashmir में अपने नाइनटीन नाइन्टीज़ में ऑपरेशन शुरू करे थे, तब इन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये समझी थी कि हमें एक ग्रुप बना के जो है उसको टोटल फोकस Kashmir पे नहीं देना, क्योंकि ISI के मन में हमेशा ये था कि एक सिर्फ ग्रुप को बना के हमें उसको Kashmir में नहीं भेजना।
अच्छा।
उसके भी बड़े सारे रीज़न हैं कि अगर आप कभी Pakistan की फॉल्ट लाइंस को देखते हो या Pakistan की सोसाइटी को समझते हो तो आप एक चीज़ ऑब्जर्व करोगे कि Pakistan की जो सोसाइटी है उसमें अलग-अलग प्रकार के इस्लामिक मसलक हैं, तो वहाँ पर कोई होमोजेनिटी नहीं है।
हम्म। मसलक क्या होता है?
मसलक होता है डिफरेंट स्कूल्स ऑफ इस्लाम, जैसे देवबंदी एक स्कूल ऑफ इस्लाम है, उसको मसलक बोलते हैं उर्दू में।
अच्छा। हम्म।
उसी प्रकार से आप बरेलवी एक मसलक है, अल हदीस एक मसलक है। तो Pakistan में क्या है कि अगर आप Pakistan और ईरान को कंपेयर करते हो तो ईरान में होमोजेनिटी है। होमोजेनिटी है कि भी वहाँ सारे शियाज हैं। शियाज में कोई अलग अलग जो गुट हैं वो चाहे अलग अलग मसलक बने भी हों, लेकिन मसलक नहीं शब्द प्रयोग करेंगे हम उसके लिए, बट अलग अलग जो गुट हैं, ग्रुप्स हैं, वो still they are all Shias.
हम्म। तो मतलब आप कह रहे हो कि उनकी जो एलिजियंस है वो इस्लाम पे ज़्यादा है।
नहीं नहीं, सबकी एलिजियन सबकी इस्लाम पे है। कोई मसलक ये नहीं कहेगा कि अल्लाह मेरा गॉड नहीं है, कोई मसलक ये नहीं कहेगा कि हम प्रॉफिट मोहम्मद में नहीं मानते, बट उनको रीच आउट करने के तरीके सबके अलग होते हैं।
हम्म। और Pakistan में वो मसलकों का ज़्यादा मसला है, <laughs> ये कह सकते।
हाँ, तो Pakistan में बेसिकली समस्या क्या है कि जैसे देवबंदीज जो हैं वो कहते हैं कि भाई भगवान को रीच आउट करने के, अल्लाह को रीच आउट करने के तरीके अलग हैं।
अच्छा।
बरेलवी कहते हैं हमारा तरीका अलग है, अहले हदीस कहता है हमारा तरीका अलग है।
हम्म।
तो Pakistan की सोसाइटी बटी हुई है।
तो उनमें मतलब जो भारत भारत की जो कह सकते हैं थोड़ा जो नेचुरल जो सोसाइटी का स्ट्रक्चर है वो वहां पे भी ट्रांसपोर्ट हो गया है।
हाँ देखिए, क्योंकि जैसे हमारे यहाँ पर भी अगर आप बात करते हैं हिंदुइज्म में, तो हम ये नहीं कहते ना कि सारे हिंदू एक ही तरीके से वर्शिप करते हैं।
एग्जैक्टली।
तो हर हिंदू का एक अलग नज़रिया होता है। सिखिज्म में भी कई लोग बाबा नानक को मानते हैं, कई लोग गुरु गोबिंद सिंह को मानते हैं, कई लोग लेट से कि आपके गुरु ग्रंथ साहब को मानते हैं।
हम्म।
तो सबका अलग श्रद्धा होती है बेसिकली, पर भगवान में सब मान रहे हैं एक ही तरीके से।
हम्म।
तो वो चीज़ वहाँ पर भी देखी गई। Pakistan के केस में सबसे बड़ी चीज़ ये थी कि क्योंकि उनके मसलक अलग अलग थे, तो ISI को ये डिसाइड करना था कि कौन सा ऐसा मसलक है जो Kashmir में नंबर वन लड़ाई करने के लिए इंटरेस्टेड होगा। और उसमें से अगर आप देखो तो देवबंदी मसलक ने बिल्कुल मना कर दिया था, हाथ खड़े कर दिए थे, क्योंकि देवबंदी मसलक जो है वो अफगानिस्तान से जुड़ा हुआ है। अफगानिस्तान में जो आज की डेट में तालिबान है वो देवबंदी मसलक से जुड़ी हुई है।
हम्म।
और देवबंद का, देवबंदी इस्लाम का और देवबंदी मसलक का ओरिजिन भी इंडिया में, हमारे सहारनपुर के पास एक जगह है देवबंद, तो वहाँ पर बेसिकली जो है उस मसलक का ओरिजिन से लेके पूरा मैनेजमेंट यहीं से होता है।
मैं कई बार ये बात बोलता हूँ तो लोग समझते नहीं हैं, लेकिन मैं हमेशा ये कहता हूँ कि तालिबान हमारा सबसे बड़ा दोस्त है, वो दुश्मन नहीं है हमारा, क्योंकि तालिबान दियोबंदी है, दियोबंदियों को कैसे हमें मैनेज करना है वो हम उनको यहाँ से मैनेज करते हैं।
हम्म।
तो दियोबंदी अगर आज की डेट में किसी का सबसे बड़ा दुश्मन है तो वो Pakistan का, हमारा नहीं है।
अच्छा।
तो वो एक अलग चीज़ है। खैर,
But is it true for Deobandis in Pakistan also?
Deobandis in Pakistan हो या दियोबंदी इन अफगानिस्तान हो या दियोबंदी इन लंदन हो या इंडिया हो, दियोबंदी हर जगह जो है वो दियोबंद से उसका ओरिजिन है।
हम्म।
तो वो वो करेगा जो दियोबंद के मसलक के जो स्पिरिचुअल टीचर्स हैं जो यहाँ से उसको कहेंगे करने के लिए।
ठीक।
तो Pakistan को ये चीज़ समझ आ गई कि दियोबंद मसलक जो है वो शायद हमारे लिए रेडिकलिज्म नहीं करेगा, भारत के खिलाफ खास करके नहीं करेगा। पर उसमें से भी एक वर्ग था जिसको इनने कोशिश करी करवाने की, वो थोड़ा सा करा भी, पर उसके ऊपर दबाव इतना आया कि इवेंचुअली उसने भी हाथ खड़े कर दिए थे।
हम्म।
तो वो मसूद अजहर वाला मसलक था जो बेसिकली बना था जैश ए मोहम्मद के थ्रू, लेकिन वो भी इवेंचुअली आज की डेट में मसूद अजहर पर से जो है ISI का एसेट बन के करता है, पर उसमें दियोबंदी के कोई थ्रेड्स देखने को नहीं मिलते।
हम्म।
तो Ahl-i Hadith एक मसलक था जिसकी दो परसेंट पॉपुलेशन है Pakistan में, और Ahl-i Hadith जो है बेसिकली उसको हम कहते हैं कि भाई वो प्योरिस्ट हैं, वो अपने आप को ऐसे कहता है कि हम प्योरिस्ट हैं।
अच्छा।
बेसिकली अगर आप देखो कि इस्लाम में एक मूवमेंट है, उस मूवमेंट को हम सलाफ़ी मूवमेंट कहते हैं।
हम्म।
तो सलाफ़ी और वहाबी दो अलग चीज़ें होती हैं। तो सलाफ़ी बेसिकली वो मुसलमान होते हैं जो कहते हैं कि हम उस फॉर्म ऑफ इस्लाम को प्रैक्टिस करना चाहते हैं जो प्रॉफिट मोहम्मद के बाद के पहले तीन जनरेशन्स ने करी थी फॉलो।
अच्छा।
क्योंकि वो कहते हैं कि भाई प्रॉफिट मोहम्मद जब थे तो उनके साथ जो फर्स्ट जनरेशन रह रही थी उसको इस्लाम के बारे में सबसे सच्ची नॉलेज थी।
हम्म।
उस फर्स्ट जनरेशन ने सेकंड और थर्ड जनरेशन को ये नॉलेज पास करी। तो उनका ये मानना है कि भाई जो फर्स्ट थ्री जनरेशन है वो सबसे प्योर है। तो अल सलाफ अल सलीम कहते हैं उस शब्द को, और वो बेसिकली होता है कि प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ इस्लाम। सलाफिज्म को अचीव करने के बहुत सारे तरीके हैं, जिसमें से वहाबिज्म एक तरीका है सलाफिज्म को अचीव करने का। तो Wahhabis are a sub part of the larger Salafi movement, ये हमें पहली चीज़ समझनी है।
They are not opposed.
They are not opposed.
Hmm.
Wahhabism is a way to achieve Salafism, not the other way round.
ठीक।
तो Salafism is a bigger umbrella. तो सलाफ़ी जो सऊदी अरेबिया में है, जहाँ पर प्रॉफिट मोहम्मद रहे थे, उस इलाके के वो सलाफ़ीज जो आज की डेट में साउथ एशिया में है, उन सलाफ़ियों को जो साउथ एशिया में रहते हैं उनको बोला जाता है अल हदीस।
हम्म।
तो अल हदीस का एक ट्रेडिशन है, भारत में भी है, Pakistan में भी है।
हम्म।
Pakistan में हाँ दो परसेंट पॉपुलेशन Pakistan की अल हदीस ट्रेडिशन को मानती है।
माइनॉरिटी।
वहाँ पे ज़्यादातर पॉपुलेशन जो है वो दियोबंद और बरेलवी और इन सारे इस्लामों को मानती है, वो बाकी जो मसलक है उनको मानती है। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ ये है कि अल हदीस की पॉपुलेशन लिमिटेड है, और ये लिमिटेड जो ग्रुप है ये अपनी सिक्योरिटी चाहता था। उसको ये पता है कि अगर ये सिक्योरिटी मुझे कोई देगा तो वो ISI देगा Pakistan के सेटअप में। तो वो ISI से बहुत क्लोजली जुड़ा।
हम्म।
इस रीज़न से अगर आप देखो तो 1990s में जो कश्मीर में टेररिज्म हुआ, उसमें अहल हदीस ग्रुप सबसे आगे था। दूसरा, इन्होंने कश्मीरी ग्रुप्स को भी पकड़ा, कश्मीरी मुसलमानों को भी उकसाने की कोशिश करी, क्योंकि कश्मीर में भी फॉल्ट लाइंस बहुत थी। तो 1980s में जिस तरीके से नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस पार्टी की जो मिली भगत थी, जिन्होंने इलेक्शंस को बहुत मैनिपुलेट किया, 86 वाला भी, और उससे पहले भी जगमोहन जो वहाँ पर गवर्नर था उसकी तरफ से भी जो हरकतें की गई, तो वो सारी चीज़ों से कश्मीर का जो आवाम था वो बहुत अलाइनेट हुआ।
86 वाला। हम्म।
और कश्मीर में ये परिस्थिति आ गई थी 1980s में कि उस समय जो कैंडिडेट्स थे, जो कश्मीरी कैंडिडेट्स थे, उन्होंने अपनी एक party Muslim United Front MUF बना रखी थी, और ये लहर थी पूरे कश्मीर में कि एमयूएफ जीतेगी। बट उस समय इलेक्शन की रिगिंग हुई, वोट मैनिपुलेशन हुए, और उस पर्टिकुलर चीज़ के बाद ये परिस्थिति पैदा हुई कि एमयूएफ के सारे कैंडिडेट हार गए और सडनली जो है नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस की सरकार बन गई, जबकि लोगों ने किसी ने कहा कि हमने तो वोट ही नहीं दिए थे।
हम्म।
तो ऐसा कई बार होता है कि भाई लोग कहते हैं हमने वोट दिया नहीं लेकिन ये जीत गया हमारे यहाँ पे, तो ये ठीक है, हमारे जैसे देश में अभी इवॉल्विंग डेमोक्रेसी है तो ये चलता रहेगा। बट ये चीज़ हुई वहाँ पर।
हम्म।
उससे जब ये यूथ अलाइनेट हुआ तो वो अलाइनेटेड यूथ का भी एक मास बेस था पाकिस्तान को, जो उसने एक्सप्लॉइट किया 1990s में।
हम्म।
तो ये कहना गलत नहीं होगा कि 1990s में किस्मत ने पाकिस्तान का सहारा दिया, उसके हर एक चीज़ उसके फेवर में थी। एक अलाइनेटेड पॉपुलेशन थी जो आर्म्स पिकअप करने के लिए रेडी थी। हमारे यहाँ पर सरकार का निकम्मापन था जिसने ऐसी सिचुएशन क्रिएट की थी।
हम्म।
इसके साथ साथ एक एक्सपीरियंस बेस्ड कैंपेन उनका अफगानिस्तान वाला, प्लस सिक्योरिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए जो अल हदीस ट्रेडिशन का ग्रुप था, तो ये सारे फैक्टर्स को मेल जोल करके उन्होंने 1990s में टेररिज्म को स्टार्ट किया था।
हम्म। अच्छा, ये हमने जैश ए मोहम्मद का थोड़ा सा टच किया, बट जो हम मेजर सुनते हैं वो Lashkar-e-Taiba और इन सारे इस टाइप के ग्रुप्स के बारे में सुन।
नहीं नहीं, अगर आप ध्यान से अगर ऑब्जर्व करो तो कश्मीर में 1990s में 23 डिफरेंट ग्रुप्स थे और वो सारे ग्रुप्स एक दूसरे से कम्पीट करा करते थे, क्योंकि सारे ग्रुप्स को ISI को सिर्फ ये दिखाना था कि देखो मैं दूसरे से बेटर हूँ लोगों को मारने में, मैं दूसरे से बेटर हूँ आतंकवाद फैलाने में।
हम्म। अच्छा, उसी बेसिस पे फंडिंग।
उसी बेसिस पे फंडिंग होती थी, आर्म्स एमुनिशन मिलता था। तो उसको भारत के जितने भी इंटेलिजेंस के अधिकारी थे उन्होंने इस फिनोमिना को टर्म दिया था competitive terrorism इंडस्ट्री, कि ये एक कॉम्पिटिटिव स्पेस बन चुका था टेररिज्म का, जहाँ पे टेररिस्ट ग्रुप्स एक दूसरे से कम्पीट कर रहे थे फॉर द सेम ऑब्जेक्टिव।
हम्म।
तो ये चीज़ पूरी बनती गई और जैश ए मोहम्मद का गठन भी उसी कॉम्पिटिटिव स्पेस में होता है,
हम्म। वो कश्मीर के कॉन्टेक्स्ट में ही है।
कश्मीर के कॉन्टेक्स्ट में ही होता है, उसी स्पेस में होता है, क्योंकि मसूद अजहर जो है वो पहले अफगानिस्तान के कैंपेन में इन्वॉल्व था, मसूद अजहर उसके बाद हरकतुल अंसार से इन्वॉल्व था, फिर हरकतुल अंसार में और हरकतुल मुजाहिदीन दो संगठन थे जो दोनों कश्मीर में ऑपरेट कर रहे थे, पर उन दोनों में आपस में मेलजोल नहीं हो पा रहा था।
हम्म। हम्म।
तो उसके मेलजोल को करने के लिए मसूद अजहर एक पॉइंट पे 94 में इंडिया भी आया था, जब वो अरेस्ट हुआ था यहाँ पे।
और जब वो अरेस्ट हुआ था उसके 94 में अरेस्ट होने के बाद ही 1999 में उसका इवेंचुअल रिलीज़ किया गया था इंडिया से, जो आई सी एट वन फोर का हाईजैक हुआ था, जिसके बाद उसका रिलीज़ हुआ था।
जो हाईजैक हुआ था।
तो वो जब इंडिया आया था तब उसका अरेस्ट हुआ था, और वो इंडिया इसीलिए आया था कि हरकतुल मुजाहिदीन जो है, एच यू एम जिसको हम कहते हैं, और हरकतुल अंसार, दो संगठनों का मर्जर करवाने आया था वो।
हम्म। हम्म। अच्छा, आइडियोलॉजिकल जो स्पेस आपकी बात कर रहे हैं, आइडियोलॉजिकल कंपटीशन भी एक कह सकते हैं उसको, इनमें क्या आइडियोलॉजिकल डिफरेंस क्या है? क्योंकि आपने जैसे कहा कि देवबंदी तो अलग हो गए, उन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया, तो ये कौन?
नहीं, देवबंदी ने पार्टिसिपेट किया। मैं आपको वही कह रहा हूँ कि जैसे अगर आप हरकतुल मुजाहिदीन और हरकतुल अंसार को देखते हो तो उसका कैडर ज़्यादा से ज़्यादा देवबंदी था।
अच्छा।
पर देवबंदी का क्या हुआ था कि 1992 के बाद, खास करके अगर आप अफगानिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में देखते हो तो 1992 के कॉन्टेक्स्ट में देवबंदी बढ़ गए थे।
हम्म।
देवबंदी इसलिए बढ़ गए थे क्योंकि कई देवबंदी उस समय चाहते थे कि हम सरकार में खुद आएँ। कई देवबंदी कहते थे कि नहीं, हमें सरकार में नहीं आना चाहिए, हमें जो है जिहाद पे फोकस करना चाहिए।
हम्म।
और फिर कई देवबंदी ने ये भी बोला कि नहीं, हमें जिहाद करने के लिए ISI के साथ जुड़ना चाहिए और जहाँ वो बोले वहीं जाना चाहिए। तो इतने सारे स्प्लिट्स हो गए थे देवबंदी में कि उसका एक ग्रुप जो है वो 96 में तालिबान के रूप में आया, उसका एक ग्रुप था जो एजुकेशन पे फोकस करता रहा Pakistan में रह के, और उसी का एक ग्रुप था जो इवेंचुअली Kashmir में भी आया।
हम्म।
तो देवबंदी Kashmir में थे, Kashmir में भी आए, पर बहुत लंबे समय तक नहीं रुक पाए।
अच्छा। हम्म। तो ये Kashmir वाला जो स्पेस इन्होंने क्रिएट किया, लेकिन Kashmir के बाहर निकल के पूरे देश में जो चाहे 1993 के बॉम्ब ब्लास्ट हो और उसके बाद का जो टेररिज्म एक एक डेली लाइफ का पार्ट बन गया बाद में, लेकिन उसका संचालन जो हो रहा था वो पहले तो Pakistan के जो ग्रुप्स थे वहाँ से हुआ, उसके बाद इंडिया में जो ग्रुप्स बने उनके थ्रू हुआ, लेकिन जो Pakistan के ग्रुप्स है जैसे लश, Lashkar-e-Taiba की बहुत बात होती है, उसका क्या आ, उसका फॉर्मेशन का, उसका और जमात उद दवा और ये सारे उसके बहुत सारे एसोसिएटेड ऑर्गेनाइजेशंस हैं, Hafiz Saeed की बात होती है, तो ये थोड़ा समझाइए Lashkar-e-Taiba का क्या स्ट्रक्चर है, कैसे है?
हम्म। नहीं, Lashkar-e-Taiba तो देखिए आप 1989 में बनी थी, उससे पहले वो मरकाज़ुद दावा वल इरशाद के नाम से ऑपरेट करती थी 1985 से।
हम्म।
और मरकाज़ुद दावा वल इरशाद ने जमातुद दावा बनाया था सबसे पहले एक ग्रुप। उस जमातुद दावा और मरकाज़ुद दावा वल इरशाद दोनों ने ऑपरेट किया था अफगानिस्तान में। फिर उसके बाद 1989 में जब अफगानिस्तान के ऑपरेशंस, ये सारे, हाँ, ये मतलब आप ये देखो कि Hafiz Saeed जो है उसको ऑफिशियली Pakistan में अगर आप देखें तो उसको मौलाना Hafiz Saeed कहते हैं और मौलाना मसूद अजहर भी कहते हैं उसको।
ये भी पुराने चावल हैं। अच्छा। हम्म।
तो ये दोनों मौलाना जो थे ये सऊदी अरेबिया के बहुत क्लोजली काम करा करते थे और ये बच्चों को रेडिकलाइज करते थे।
हम्म।
इन दोनों ने बहुत काम किया रेडिकलाइजेशन का। तो ये दोनों लोग जो रेडिकलाइज करते थे उसमें से जो मसूद अजहर है वो देवबंदी का होता था और Hafiz Saeed जो है Ahl-i Hadith का होता था।
हम्म।
तो ये दोनों में फ़र्क था, दोनों के मसलक अलग अलग थे पर काम साथ ही कर रहे थे और दोनों संगठन भी अलग अलग होते थे। अगर मरकाज़ुद्दावा वल इरशाद और जमातुद्दावा से मान लीजिए Hafiz Saeed जुड़ा हुआ था तो उसके साथ साथ अगर आप इसको देखते हो मसूद अजहर को, तो ये हरकतुल अंसार से जुड़ा हुआ था।
हम्म।
ये मंसूर लांगरियाल नाम का एक और बंदा था वहाँ पे, उसके साथ इन्होंने हरकतुल अंसार, हरकतुल मुजाहिदीन अफगानिस्तान के लिए बनाई थी, जो लेटर ऑन Kashmir में भी ऑपरेट करी।
हम्म।
तो हुआ ये था वहाँ पर कि बेसिकली अगर आप देखें तो 1989 में Lashkar-e-Taiba का क्रिएशन हुआ।
हम्म।
Lashkar-e-Taiba को आर्मी ऑफ द प्योर कहते हैं। अगर Lashkar-e-Taiba के शब्द अगर आप देखें तो वो आर्मी ऑफ द प्योर कहते हैं उर्दू में उसको। तो ये क्रिएशन 1989 में हुआ था और 1989 में जब इनका क्रिएशन हुआ तो उसके बाद Lashkar-e-Taiba ने सारी एनर्जी अपनी पहले तो Kashmir में लगाई। और Lashkar-e-Taiba में आज तक एक चीज़ देखी गई है कि कभी कोई स्प्लिट नहीं हुआ।
अच्छा, बाकी सभी ऑर्गेनाइजेशंस में यूजुअली होता है।
हम्म, तो क्योंकि बाकी हाँ, मतलब जनरली जैसे अगर आप इंटरनेशनल लेवल पे मल्टीनेशनल टेररिस्ट ग्रुप्स जो हैं हमारे, जो मल्टीपल थिएटर्स में ऑपरेट करते हैं, जैसे आईसिस हो गया या पहले अलकायदा होता था जो आज की डेट में भी ऑपरेट करता है, तो उनके भी बहुत सारे वेरिएंट्स हैं, पर वो वेरिएंट्स आर नॉट स्प्लिट्स, तो दे आर ऑल होमोजीनस ग्रुप्स।
हम्म। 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 तो Lashkar-e-Taiba का जो नेचर था वो इतना अलग क्यों है?
नहीं, Lashkar-e-Taiba का नेचर सबसे ज़्यादा अलग इसलिए था क्योंकि उसको डायरेक्ट ISI की पेट्रोनेज थी।
अच्छा।
Lashkar-e-Taiba का सबसे बड़ी चीज़ ये थी कि Lashkar-e-Taiba ने कभी ISI को चैलेंज नहीं किया।
हम्म।
हमेशा पाकिस्तान आर्मी का ISI की मदद की है Pakistan के डोमेस्टिक प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए भी।
बट और और जो ऑर्गेनाइजेशंस थी वो
बाकी जो हैं वो Pakistan की आर्मी के खिलाफ कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से लड़ती रही हैं।
अच्छा।
जैसे फॉर दैट मैटर अगर आप मसूद अजहर की भी बात करते हो तो मसूद अजहर भी एक पॉइंट ऑफ टाइम पर Pakistan के आर्मी के खिलाफ ही लड़ रहा था।
हम्म।
तो Lashkar-e-Taiba के बारे में सबसे बड़ी खासियत यही है कि उन्होंने कभी भी पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ लड़ाई नहीं करी, ISI के खिलाफ लड़ाई नहीं करी, इसलिए उसको हम चाइल्ड ऑफ द इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं इंटेलिजेंस की लैंग्वेज में, कि वो जो Lashkar-e-Taiba it is child of the establishment, वो कभी पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ काम नहीं करेगी।
अच्छा। <laughs> अच्छा। हाँ। हम्म। तो इसका क्या मतलब, कैसे ये लोग रेडिकलाइज करते थे, कैसे इनका पूरा रिक्रूटमेंट चलता था, क्या हमको उन सब।
Lashkar-e-Taiba की अगर आप एक चीज़ देखो तो जनरली वो हमेशा ये स्टेटमेंट्स के थ्रू उन्होंने ये बात बोली है कि हमारा मेजॉरिटी कैडर जो है Lashkar-e-Taiba का वो Kashmir रिक्रूटेड है। उससे ये एक इमेज बनाना चाहते हैं कि Kashmir का आदमी हमारे से जुड़ना चाहता है, पर वो रियलिटी गलत है, क्योंकि इंटेलिजेंस में अगर आप देखो तो इंटेलिजेंस के हमारे रिकॉर्ड्स बताते हैं बहुत क्लियर कट तरीके से कि 89% रिक्रूटमेंट Lashkar-e-Taiba का पंजाब Pakistan से होता है, 5% सिंध और खैबर पख्तूनख्वा से होता है।
अच्छा। हम्म।
तो उसका मेजर मैन पावर तो Pakistan से ही आ रहा है। तो वो नैरेटिव पहली बात तो गलत है कि भाई उनका कश्मीरी अवाम जो है उनसे जुड़ा हुआ है, कोई नहीं जुड़ा हुआ उनसे।
हम्म। हम्म।
यहाँ पर वो ओवरग्राउंड वर्कर जरूर क्रिएट करते हैं क्योंकि वो टेररिज्म की मूवमेंट में वो चाहिए होता है आपको, उसके बिना टेररिज्म की मूवमेंट चलती नहीं है।
हम्म। हम्म।
पर उसका मतलब ये नहीं है कि वो आदमी आपके साथ आइडियोलॉजिकली इतना जुड़ गया है कि वो आप ही का संगठन का हिस्सा बन गया, वो नहीं है।
हम्म।
तो हमको जैसे हम जब अ, मतलब हम मतलब इन द सेंस हमारी जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, जो हमारी स्टेट है, हमारे जो गवर्नमेंट है, वो कैसे ये अ, इनको टैकल करते हैं, इनको आइडेंटिफाई कैसे करते हैं कि इनका ये मॉडस ऑपरेंडी है, हम हमको ये- मतलब पता कैसे चलता है ये सब चीज़ों का?
नहीं, पता करने के तो देखिए दो तरीके हैं। एक तो है कि ग्राउंड इंटेलिजेंस जो Pakistan में होती है आपकी, जो कि इनके पूरे सेटअप्स के अंदर इन्फिल्ट्रेट करती है और इनसाइड इंफॉर्मेशन देती है आपको, पहली बात। और दूसरा होता है कि जब कोई इनके साथ का एसोसिएटेड आदमी भारत में आके कोई काम कर रहा होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मसूद अजहर है, 94 में जब वो मर्जर कराने आया था हरकतुल मुजाहिदीन और हरकतुल अंसार का, तो उसको पकड़ा था, तो उस समय उसकी इंटेरोगेशन हुई थी और उस इंटेरोगेशन के दौरान बहुत सारी चीज़ें निकली हैं और निकलती भी हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जब आप किसी भी टेररिस्ट को पकड़ते हो तो वो जिस भी तंजीम से जुड़ा होता है, तंजीम मतलब जो ग्रुप होता है, उससे जिससे वो जुड़ा होता है, वो मजबूरन अंडर प्रेशर बताता है आपको।
हम्म।
उसको ब्रेक करना इतना मुश्किल नहीं है।
लेकिन Lashkar-e-Taiba का जैसे जब नाइन इलेवन हुआ अ, और बहुत प्रेशर पड़ा Lashkar-e-Taiba के बंद करने के लिए, मुशर्रफ जब प्रेसिडेंट था, तो उसके बाद जो एक नया फ्रंट ये लोग लेके आ गए कि जमातुद दवा को आगे कर दिया और सारे जो ऑफिशियली जो है वो Lashkar-e-Taiba को क्लोज कर दिया। लेकिन ये मतलब जो आदमी जो रहते हैं इनके पर्सनल जो रहते हैं और जो इनके नेटवर्क्स हैं वो तो सेम ही रहते हैं, बस नाम चेंज कर देते हैं।
नाम चेंज होता है Pakistan में। सिर्फ यही चीज़ है कि मतलब आप देखो कि जो मरकाजुद दावा वाले इरशाद था वो जमातुद दावा बना, जमातुद दावा से Lashkar-e-Taiba बना, Lashkar-e-Taiba के बाद 9/11 के बाद वापस जमातुद दावा बना।
हम्म। हम्म।
फिर जब 2002 में सुनामी आई थी इंडिया में और पूरे इंडियन ओशन वाले रीजन में, तो वो सुनामी के बाद उस समय इन्होंने चैरिटेबल ट्रस्ट बनाए थे जिसमें से फाला इंसानियत फाउंडेशन बना।
हम्म।
तो ये चैरिटेबल ट्रस्ट बनाया, फिर उसको ब्लैक लिस्ट किया गया, फिर वो वापस से उसने जमातुद दावा का नाम रख लिया। फिर जब जमातुद दावा को पकड़ा तो उन्होंने फिर से अपना नाम अलग कर लिया। तो होता क्या है कि इनको ये पता है कि जब भी इनकी कोई ब्लैक लिस्टिंग होती है इस प्रकार से, ये पूरा मैन पावर पूरा सब कुछ सेम रखते हैं, अपने फाइनेंसेस सोर्सेज सब सेम रखते हैं, बस नाम बदल लेते हैं।
हम्म। तो जो इनको
नाम बदलने की स्ट्रेटेजी ये है कि जब नाम बदल लिया तो आप Pakistan के पास एक एमुनिशन ये मिल जाता है कि ऐसा कोई ग्रुप है ही नहीं। मतलब जमातुद दावा अगर लश्कर बन जाती है, लश्कर कल को फाला इंसानियत फाउंडेशन बन जाती है, तो ये कहते हैं देखो है ही नहीं हमारे पास, आप तो लश्कर बोल रहे हो, ऐसा कुछ होता ही नहीं। आप Pakistan के किसी आदमी से पूछो तुम्हारे यहाँ पर Lashkar-e-Taiba, वो कहेगा है ही नहीं,
हम्म।
नहीं है।
क्योंकि वो फाउंडेशन बन गई अब।
हाँ नहीं नहीं, वो तो कुछ भी बन गई ना। मतलब है, मेरे जब कभी कोई वीडियो आता है तो मेरे वीडियोस पे अगर कोई पाकिस्तानी कमेंट करता है तो वो जनरली यही कमेंट करता है कि हमारे यहाँ पर ऐसी कोई ग्रुप ही नहीं है जिसके बारे में आप चर्चा कर रहे हो।
<laughs>
तो उसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि इनका गेम चेंजिंग, नेम चेंजिंग कैसे चलता रहता है ये।
तो जैसे यूएस इनके ऊपर प्रेशर डालता है कि भाई ये बंद करो या ये अ, जो एफएटीएफ का जो लिस्ट आता है ब्लैक लिस्टिंग भी करते हैं, तो क्या उनको भी दिख ही रहा होगा कि ये सब ये चल रहा है, तो ये इंडिविजुअल्स पे फोकस क्यों नहीं करते rather than name of the organisation?
देखो इवेंचुअली Eventually आपको ये चीज़ समझनी है कि यूएस कोई इतना सीरियस प्लेयर नहीं है टेररिज्म को रोकने के लिए, क्योंकि सारी टेररिज्म की बीमारी क्रिएट उसी ने की है वर्ल्ड में, पहली बात तो।
हम्म
दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि यूएस को ये बात भी पता है कि अगर आज हमने इनको बंद कर दिया या किसी इंडिविजुअल को टैकल करके टारगेट कर दिया तो कल को हमारे को कोई काम कराना होगा तो शायद ये हमारे लायक नहीं बचेगा।
हम्म
तो इसी रीज़न से आपको ये समझना है कि ये सिर्फ एक आई वॉश है पब्लिक के सामने कि america ने प्रेशर डाला, दबाव डाला और फिर america ने ये कर लिया।
हम्म
ठीक है, आप सिंपल सी चीज़ ये समझो कि अगर टेररिज्म की प्रॉब्लम क्रिएट इंसान ने की है तो इंसान को आज की डेट में कौन सी ताकत है जो रोक रही है कि टेररिज्म की प्रॉब्लम को ख़त्म कर दे।
हम्म
पर कई प्रॉब्लम हैं जिनको आप ख़त्म करना नहीं चाहते, उससे आपकी आर्म्स एम्यूनिशन की इंडस्ट्री भी चल रही है। आपको ये भी तो दिखाना है कि आपके लोग जो है आर्मी के Kashmir में ऑपरेट कर रहे हैं।
हम्म
अगर आप मान लो North East की प्रॉब्लम सॉल्व कर दो, Kashmir की प्रॉब्लम सॉल्व कर दो, आपकी आर्मी क्या करेगी यहाँ पे बैठ के? मूंगफली थोड़ी खाएगी भारत में। कुछ तो करना है ना उसको, कहीं तो ऑक्यूपाइड करके रखना है, उसको बिजी रखना है।
हम्म
खाली आर्मी कल को फिर बांग्लादेश वाला सिनेरियो क्रिएट करके मिलिट्री कू कर दे अगर भारत की सरकार पर, तो वो भी हेडेक है ना। तो ये स्ट्रेटेजीज होती हैं कि चलो थोड़ी सी को पीस कीपिंग फोर्स में बाहर भेज दो, चलो Kashmir में लगे रहो, North East में लगे रहो, चलो इंडियन ओशन में चाइना की शिप आ गई उसको देखने में नेवी को लगा दो, चलो तुम वहाँ निकल जाओ।
हम्म
तो प्रॉब्लम अगर आप चाहते हो जड़ से ख़त्म करना तो कोई बहुत बड़ा चैलेंज नहीं है ये। पर सवाल ये है कि क्या उसके लिए पॉलिटिकल विल है हमारे देश में किसी भी पॉलिटिकल पार्टी की?
अच्छा
वो नहीं है, क्योंकि सबको अपना एक उसमें वोट बैंक भी दिखता है और सबको उसमें अपना एक जो है कैश काउ भी दिखता है।
हम्म
क्योंकि आप ये चीज़ देखो कि अगर आप इन प्रॉब्लम्स को ख़त्म कर दोगे तो फिर आप कल को आर्म्स एंड एम्यूनिशन का मैन्युफैक्चरिंग करोगे तो लोग आपसे सवाल नहीं पूछेंगे कि साहब जब हमारे आसपास हर जगह पीस है तो आपको आर्म्स एम्यूनिशन का मैन्युफैक्चर क्यों करना, अस्पताल बनाओ हमारे लिए, सड़क बनाओ हमारे लिए।
हम्म
पर वो नहीं होगा ना फिर। अभी आपको लोगों के अंदर भी भ्रम रखना है कि नहीं देखो Pakistan एक थ्रेट है आपके लिए, चाइना एक थ्रेट है आपके लिए। तो ये एक बहुत बड़ा एक फिलोसफिकल इशू है कि करना चाहें तो करने को सब कुछ हो सकता है, पर ना करना एक अलग स्ट्रेटजी है।
हम्म हम्म, अच्छा ये Hafiz Saeed का क्या सीन है? मतलब ये कभी तो जो Pakistan में जो इसकी इमेज क्रिएट कर रखी है वो ये है कि ये तो बहुत ही चैरिटी करता है और उसी के अ, मतलब यहाँ से जो भी एलिगेशंस लगते हैं इंडिया की तरफ से, वहाँ पे तो परसेप्शन अलग ही है कि ये जो आपने फाउंडेशन का भी नाम लिया, ये तो इनके थ्रू जैसे 2004 की सुनामी हुई उसमें भी किया, बाढ़ आती है वहाँ पे भी करते हैं, तो ये तो इमेज तो इन्होंने क्रिएट कर ही रखी है अपना।
नहीं देखिए यहाँ पर क्या होता है कि Pakistan में Lashkar-e-Taiba के कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखो तो Hafiz Saeed ने सबसे बड़ी चीज़ ये कर रखी है कि उसने अपना जो एक इमेज बनाया हुआ है वो इमेज ये है कि वो एक चैरिटी करने वाला व्यक्ति है, वो एक सरमन देने वाला बाबा टाइप आदमी है।
हम्म। तो ये भी स्ट्रेटेजिक है।
ये उसकी एक Social Control की एक थ्योरी के ऊपर से ऑपरेट करता है ये टेररिस्ट ग्रुप वहाँ पे। और वो Social Control ये है कि सोसाइटी में अगर आप इस तरीके का प्रचार करते हो, सोसाइटी में वेलफेयर के काम करते हो, तो सोसाइटी की तरफ से आपको रेजिस्टेंस नहीं आता।
अच्छा। हम्म।
और ये इंटेलिजेंस की लैंग्वेज में हम लोग कहते हैं कि टेररिज्म कोई भी स्टेट जब स्पॉन्सर करता है उसको, तो उसको ये सब चीज़ें करनी पड़ती हैं।
हम्म।
क्योंकि अगर आप सोचिए कि Pakistan में Pakistan की आर्मी सिर्फ लश्कर को स्पॉन्सर करके भारत के खिलाफ टेररिज्म लड़वाए और यहाँ पर कश्मीर के ऊपर ये सब करे हरकतें जो वो करते हैं, तो Pakistan की आवाम भी तो पूछेगी ना यार कि जब तुम्हें पता है कि कश्मीर लीगली भारत का हिस्सा है तो तुम उसके ऊपर क्यों इतना आक्रमण कर रहे हो, इतना क्या ज़रूरत पड़ी है आपको?
हम्म।
भाई ये तो एक लकीर की फ़कीर है कि जब से इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन हुआ कोई डिबेट ही नहीं है कि कश्मीर किसका है। तो अगर आज की डेट में पाकिस्तान ये ख्याली पुलाव बना के बैठा है कि नहीं इनकम्प्लीट पार्टीशन का वो बिजनेस था जो हमें कंप्लीट करना है, तो ये तो यार आपकी सोच है ना।
हम्म।
तो अब जो लीगल इशू है वो तो सेटल्ड है ऑलरेडी।
हम्म।
बल्कि अगर आज की डेट में हम बात करें तो Pakistan के साथ जब भी आप बात करने की कोशिश करते हो, Pakistan ये कहता है कि भाई कश्मीर के मसले पे हम चर्चा करेंगे। भाई करो, हम तो नहीं मना करते, पर कश्मीर के मसले पे चर्चा ये होगी कि तुमने जो Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर पकड़ के रखा हुआ है वो वापस कब दोगे?
हम्म।
चर्चा होगी, हम करने के लिए तैयार हैं, पर आप चर्चा इस पॉइंट पे करो ना।
हम्म।
तो ये चीज़ हमें समझनी है। तो Lashkar-e-Taiba एक स्ट्रैटेजी के तहत Pakistan में काम कर रहा है कि ताकि सोसाइटी का रेजिस्टेंस बिल्कुल ना आए।
हम्म। तो ये लोग अ, जैसे इन्होंने कोशिश भी की कि पार्टी अपनी बना के और इलेक्शन भी लड़े और लीगलाइज वो पूरा प्रोसेस हो जाए कि
हाँ, मिली मुस्लिम लीग करके एक पार्टी थी इनकी जो बनी थी 2016-17 में, वो इन्होंने मिली मुस्लिम लीग के बाद उन्होंने कैंडिडेट भी खड़े किए थे, जमानतें जब्त हो गई थी उनकी।
हाँ।
पर यह है कि हमें उससे डिसहार्टन नहीं होना चाहिए कि इनकी जमानतें जब्त हो गई और ये ख़त्म हो गए। मिली मुस्लिम लीग एक Pakistan की ISI की तरफ से एक बहुत बड़ी सोची साजी साजिश है जिसको मटीरियलाइज होने में अगले 10 से 15 साल लगेंगे, क्योंकि Pakistan की आवाम जो है वो Pakistan की पॉलिटिकल पार्टी से सैचुरेट हो चुकी है।
अच्छा। हम्म।
तो आज की डेट में अगर एक आर्मी स्पॉन्सर्ड पॉलिटिकल पार्टी बनती है तो उसको नर्चर करने में भी 10 से 15 साल लगेंगे।
अच्छा। अब तो जैसे ये
हमें मतलब उस चीज़ को और केयरफुली देखना चाहिए, कॉशियसली देखना चाहिए, और हमारे इंटेलिजेंस के लोग देख भी रहे हैं, नॉट कि हमने कोई मिली मुस्लिम लीग के क्रिएशन के बाद हमने उसको देखना बंद कर दिया।
हम्म। हम्म।
हम देख रहे हैं कि वो अभी भी काम कर रही है, ग्रास रूट लेवल पे वो वो काम कर रही है कि जिसको खड़े होने में उसको 10 से 15 साल लगेंगे।
जैसे
जैसे कि पंजाब के रीजन में अभी भी ग्रास रूट लेवल पे लोगों का मोबिलाइजेशन करना, लोगों को बेसिक फैसिलिटीज़ अमेनिटीज़ प्रोवाइड करना, लोगों के पल्स को समझना सबसे बड़ी चीज़।
हम्म।
तो वो चीज़ें लोग आज की डेट में भी देख रहे हैं,
तो सोशल कैपिटल बिल्ड कर रहे हैं वो अपने।
वो बिल्ड कर रहे हैं एक ऐसा बेस अपना जो मैं आपको फिर वही कह रहा हूँ, दस से पंद्रह साल के बाद वो एक मेगा फोर्स बन के उभरेगा।
और ये वही Hafiz Saeed की पार्ट।
ये Hafiz Saeed की पार्टी है, मिली मुस्लिम लीग उसकी खुद की क्रिएटेड पॉलिटिकल पार्टी है जो Lashkar-e-Taiba से जुड़ी हुई है।
और ये देखिए कि आप सोशल वर्क प्लस जो रिलीजियस एंगल है।
सोशल वर्क पिछले बीस साल से चल रहा है, तो सोशल वर्क से एक इमेज है।
हम्म।
Lashkar-e-Taiba जो Ahl-i Hadith ट्रेडिशन को मानता है, Pakistan में आज की डेट में केवल वही एक मसलक है जिसको इतनी परमिशन है कि सोसाइटी में वुमन को मोबिलाइज करके वो प्रचार के लिए लेके आए, वरना Pakistan में वुमन की मोबिलिटी पे बहुत रिस्ट्रिक्शन है।
हम्म।
पर Hafiz Saeed के ऊपर ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है क्योंकि उसको ISI की बैकिंग रहती है।
अब आप ये देखिए ना कि जो पॉलिटिशियंस को लाने का जो पूरा खेल है, जैसे अभी इमरान खान को लेके आए थे 2017-18 में, फिर अ, इस प्रोजेक्ट इमरान खान को बरी करने के लिए वापस से अ, नवाज शरीफ को लेके आए, लेकिन वो चला नहीं, तो फिर से शहबाज शरीफ से काम चलाना पड़ा।
नहीं नहीं, नवाज शरीफ का तो ये हालात है कि देखिए Pakistan में उसकी एक्सेप्टेबिलिटी ज़ीरो है, और ये भी ISI को कहीं ना कहीं एक हिंट समझ आ गई थी, अगर नवाज शरीफ को बना भी दिया दोबारा से तो कहीं ये ना हो कि पब्लिक अपसर्ज हो जाए Pakistan में।
हम्म। हम्म।
तो वो उसको काउंटर करने के लिए एक बाय ऑफ हो गया था कि चलो शहबाज शरीफ को यहाँ सेंटर में नेशनल लेवल पे ले आओ और मरियम को Pakistan में पंजाब का चीफ मिनिस्टर बना दो, क्योंकि वो मरियम को इवेंचुअली ग्रूम करना चाहते हैं कि लॉन्ग रन में वो रोल प्ले करे, ताकि बैक एंड पे नवाज शरीफ शहबाज शरीफ दोनों रिटायरमेंट लेके मरियम के थ्रू काम करवाएं, पहली बात।
हम्म।
और दूसरी बात यह है कि क्योंकि Pakistan की पॉलिटिक्स इतनी ज़्यादा आप कह लीजिए कि सेचुरेट हो गई थी कि लोग इतना फ्रस्ट्रेट हो गए थे ये शरीफ परिवार से कि इमरान खान में लोगों को एक होप दिखी थी, पर इमरान खान ने भी इवेंचुअली नहीं नहीं बिल्डअप बिल्कुल किया।
हम्म। बट उसको भी तो बिल्डअप किया ही है इन्होंने, जैसे नर्चर कर रहे हैं।
देखो, क्योंकि एक पॉइंट पे तो आपको एक चीज़ ये भी समझनी है कि शरीफ जो हैं Pakistan में, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, इनका एजेंडा हमेशा से ये रहता था कि भारत से रिश्ते इम्प्रूव करो, क्योंकि देखो ये बिजनेसमैन फैमिली के लोग हैं, ये पंजाबी हैं सारे, और पंजाबियों में बिजनेस फैमिली प्लस पंजाबी, आप समझ लो कि उनके लिए व्यापार सबसे बड़ी चीज़ है।
हम्म। हम्म।
तो वो हमेशा चाहेंगे कि भाई भारत से रिश्ते इंप्रूव हों ताकि व्यापार ज़्यादा बढ़े।
हम्म।
ये चीज़ Pakistan की आर्मी नहीं चाहेगी। उसको हमेशा ये लगता है व्यापार इंप्रूव होगा तो लोगों के लोग जो पीपल टू पीपल टाइज जिसको हम कहते हैं वो ज़्यादा इंप्रूव होंगे, फिर आर्मी पे इनडायरेक्ट दबाव आएगा कि भाई बंद करो ये मसले तुम, तो आर्मी वो नॉर्मलाइज नहीं होने देती।
हम्म।
तो नवाज शरीफ को कट डाउन करने के लिए इमरान खान को इसी अश्योरेंस पे लाए थे कि तू वही करेगा जो हम कहेंगे तेरे को।
हम्म।
इसलिए इमरान खान की तरफ से आप देखो कि कोई इतनी बड़ी मुहिम नहीं चलाई गई थी भारत से रिश्ते इंप्रूव करने की, बल्कि एक नेगेटिविटी का कैंपेन उसके टाइम पे ज़्यादा था और वो चलता रहा।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
पर वो इमरान खान के साथ समस्या ये भी आ गई थी कि इमरान खान में और जुल्फ़िकार अली भुट्टो में कोई खास फ़र्क नहीं था, दोनों एक अलग एरोगेंस के लोग थे।
हम्म।
कभी आप Pakistan के पॉलिटिशियंस के प्रोफाइल्स देखते हो तो इंटेलिजेंस में प्रोफाइलिंग कर दिया, हर हर एक पॉलिटिशियन की प्रोफाइलिंग होती है।
अच्छा।
और बड़े गहरे तरीके से इंटेलिजेंस एजेंसी साइकोलॉजिकल प्रोफाइल्स बनाते हैं लीडर्स के। पूरे पूरे डिपार्टमेंट्स होते हैं इंटेलिजेंस के अंदर जो सिर्फ साइकोलॉजिकल प्रोफाइलिंग का काम करते हैं।
हम्म।
और वो हर एक लाइफ के हर एक मतलब पर्सपेक्टिव को देखते हैं कि ये बंदा अगर मान लो सुबह आठ बजे भी उठता है तो ये आठ बजे ही क्यों उठता है, नौ बजे क्यों नहीं उठता।
<laughs> इतने लेवल तक?
मतलब मैं आपको बता रहा हूँ कि उस माइक्रो लेवल पे काम पे माइक्रो लेवल तक काम होता है।
अच्छा।
तो खैर हमें उस चीज़ पे नहीं जाना, लेकिन मैं आपको जो कह रहा हूँ वो ये है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो और इमरान खान में बहुत सिमिलैरिटीज़ थी, दोनों एक अहंकारी लोग थे।
हम्म।
तो जब ये इमरान खान आया था तो इसके अंदर एक ऐसी फीलिंग आ गई थी कि भाई अब मेरे से बड़ा तो कोई नहीं है। तो ये सोच रहा था कि मैं आर्मी को कंट्रोल कर सकता हूँ, but Pakistan is an army controlled democracy, it is not a democracy controlling the army.
hmm. तो ये वही मैं कह रहा था ना कि अब लोग जैसे इमरान खान अभी भी लोगों में थोड़ा ये तो है ही कि भाई आ, मतलब इस पे ट्रस्ट है, इसलिए इतने सारे जो इतना रिगिंग करने की कोशिश की, लेकिन फिर भी इमरान खान के जो सपोर्टेड कैंडिडेट्स थे उनको बहुत बड़ी मेजोरिटी मिली। आ, अब ये गेम भी कितने साल चलेगा? मतलब उसको वापस मान लो कि वो मान गया कि हाँ ठीक है मैं तुम्हारे हिसाब से ही चलूंगा, उसके बाद भी मान लो वो आ भी गया, लेकिन फिर वो पाँच साल बाद फिर बदलना पड़ेगा।
देखो लोगों को देखो घूम फिर के आपको एक चीज़ समझनी है,
तो दस पंद्रह साल वही जो टाइम फ्रेम आप बता रहे हो ना कि हाफिज सैयद को तैयार किया जा रहा है, वो उस उस इवेंचुअलिटी के लिए किया जा रहा है।
मैं मैं आपको एक सिंपल चीज़ नहीं नहीं आपको एक सिंपल चीज़ समझनी है कि इंडिया Pakistan जैसे जो देश हैं, बांग्लादेश जैसे जो देश हैं, श्रीलंका हो गया, साउथ एशिया का जो मेजर पार्ट है चाइना छोड़ के, यहाँ पर झूठ की राजनीति एक पॉइंट तक चलेगी, फ्रॉड राजनीति एक पॉइंट तक चलती है।
हम्म। हम्म।
लोग आप में विश्वास करेंगे, सब करेंगे, एक पॉइंट तक करेंगे। और जिस दिन जनता उसको अपना चुनाव बना लेगी ना, उस दिन आपकी सारी स्क्रिप्ट्स खराब होंगी।
हम्म।
Pakistan में यही हो रहा था कि जब Pakistan की आर्मी ने ये स्क्रिप्ट बनाई थी अभी चुनाव से पहले कि भाई शरीफ्स को ले आएंगे वापस चुपचाप से, पर जनता ने वो चुनाव को पार्शली हम कहेंगे कि उन्होंने अपने हाथ में लेने की कोशिश करी।
हम्म।
अगर जनता इस चीज़ को फुल्ली अपने हाथों में ले ले तो आने वाले पाँच साल, और शरीफ फैमिली का तो ये इतिहास रहा है, फिर वही मैं आपको कहूँगा कि अगर आप Pakistan देखो कि उसने आज तक अपना हार्डली कभी पाँच साल का टेन्योर भी पूरा किया, ठीक है ना।
हम्म।
तो उस कॉन्टेक्स्ट में सबसे बड़ी चीज़ ये है कि ये आस लगा के बैठना कि दो हज़ार उनतीस तक अब जो है शहबाज शरीफ रहेगा, ये होने नहीं वाला है। वो उससे पहले ही जाएगा।
हम्म, दो तीन साल।
वो हो सकता है कि एक से दो सालों के अंदर अंदर ही हट जाए, या उससे पहले भी हट जाए, या उससे उससे ट्वेंटी नाइन से तो पहले गारंटी हटेगा।
हम्म। हम्म, तो मतलब हम ये कह सकते हैं कि दस साल के अंदर अंदर अगर ISI और आर, Pakistan आर्मी चाहे और जिस तरीके से डायरेक्शन में जा रही हैं चीज़ें, वो हो सकता है कि Hafiz Saeed या उसके सपोर्टेड कोई बंदा प्राइम मिनिस्टर बने Pakistan का।
नहीं, ये कहना कि भाई Hafiz Saeed का स्पॉन्सर्ड बंदा हो, ये थोड़ा मतलब एरोनस होगा, गलत होगा, बट ये कहना कि भाई मिली मुस्लिम लीग जो पार्टी है उसका अगर बेस बन जाता है तो जाहिर सी बात है कि ISI अपना फेवरेट कैंडिडेट जो है वहाँ पे उतार सकती है।
हम्म।
क्योंकि देखो Lashkar-e-Taiba के अंदर आज की डेट में भी जितने ISI से रिटायर्ड अधिकारी होते हैं वही जाके उसको मिलिट्री ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं, मिलिट्री के आर्मी के अधिकारी उसमें जाते हैं।
अच्छा।
तो उस कॉन्टेक्स्ट से अगर आपको देखा जाए तो कल को ये हैरानी नहीं होनी चाहिए कि पाकिस्तान मिली मुस्लिम लीग के अंदर जो पाकिस्तान की आर्मी है वो मिली मुस्लिम लीग के अंदर अपने ही आर्मी के कैंडिडेट खड़े कर दे, वो भी पॉसिबल है।
हम्म।
और एक चीज़ मैं आपको ये बता दूं कि आज की डेट में Pakistan के अंदर पाकिस्तान आर्मी की एक्सेप्टेबिलिटी बहुत हाई है। लोगों के अंदर एक ये माइंडसेट 1950 से बसा हुआ है कि आर्मी इज़ द मसीहा ऑफ ऑल प्रॉब्लम्स।
बट अब तो कम हो गया होगा।
कम नहीं हुआ है। आर्मी, उनको ये ज़रूर पता है कि इंटरफेयर ज़रूर करती है अफेयर्स में, अपनी स्क्रिप्ट चलाने की कोशिश करती है, लेकिन मार्शल लॉ जिसको हम कहते हैं आर्मी का रूल, आज की डेट में भी Pakistan की अवाम उसको हमेशा प्रेफर करेगी ओवर अ सिविलियन रूल।
हम्म। हम्म।
ये अवाम का माइंडसेट है वहाँ के।
हम्म। तो ये टेम्परेरी है जो अभी एंगर फीलिंग का है या इमरान खान।
नहीं, एंगर फीलिंग का कोई नहीं है। मतलब अभी तो ये है कि लोगों ने, मैंने आपको बोला ना कि लोगों ने उसको चुनाव को अपने हिसाब से अपना चुनाव बना लिया।
हम्म।
और जब जब इतिहास में ये हुआ है, आपको मैं भारत के केस में आप उदाहरण ले लो, 1971 में इंदिरा गांधी ने बांग्लादेश क्रिएट किया था, ठीक है, 1974 में पीसफुल न्यूक्लियर एक्सप्लोजन किया था।
हम्म।
मुझे आप ये बताओ कि 1974 में इंडिया में कोई सोच सकता था कि तीन साल के बाद 1977 में इंदिरा गांधी अपनी सीट हारेगी?
हम्म।
लेकिन कांग्रेस पार्टी का क्या हालात हुआ था three years down the line, मतलब सेम डेकेड कि 71 में आप भूगोल बदल रहे हो दूसरे देश का और मतलब छः सात साल बाद आपका खुद का भूगोल बदल रहा है।
बिल्कुल। छह साल। <laughs>
तो जिस दिन जनता आ जाती है ना इस निर्णय पे कि नहीं बस फ्रस्ट्रेट हो गए, ख़त्म हो गया आप, उस टाइम पे फिर आप जितना मर्जी पैसा, शराब, दारू जो मर्जी बहा लो,
अति हो गई। हम्म। हम्म।
वो बंदा एंजॉय करेगा उसको, लेकिन वो करेगा वो जो उसको करना है।
अच्छा, टेररिज्म की बात करते तो एक जो नेचुरल सवाल आता है कि हमने देखा कि उन्नीस सौ तिरानवे में तो बम ब्लास्ट हुए ही, उसके बाद एक ऐसा सिलसिला शुरू हो गया कि हर महीने भारत के किसी न किसी बड़े शहर में बम ब्लास्ट होने लग गए थे। तो वो उ- उसके पीछे क्या थिंकिंग थी, क्योंकि उसकी वजह से तो और भी किरकिरी हुई प, Pakistan की। फिर उसके बाद मुझे लगा कि 2014-15 के बाद उन्होंने थोड़ा सा स्ट्रेटेजी बदला कि यहाँ पे जो सैनिक हैं उनके ऊपर किया जाए रादर देन सिविलियंस।
नहीं नहीं, वो जो सैनिक के ऊपर रादर देन सिविलियन वाला अप्रोच है वो 2020 के बाद आया, वो 370 के हटने के बाद आया, उससे पहले नहीं था।
उरी वाला भी तो ऐसा ही था ना।
नहीं नहीं, वो देखिए हुआ क्या था कि Kashmir में जब से 2014 के बाद ऑपरेशन ऑल क्लियर चलाया जा रहा था, Operation all clear basically चलाया जा रहा था उस समय इंडिया के आर्मी की चीफ की तरफ से, बिपिन रावत जो थे, उन्होंने इस ऑपरेशन को चलाया था Kashmir के अंदर कि हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि हम Kashmir में टेररिज्म को रूट से निकालेंगे।
हम्म, ये क्या है operation all clear? हाँ।
तो उसका पहला भाग था ऑपरेशन ऑल क्लियर, उसका सेकंड फ़ेज़ आया था ऑपरेशन ऑल आउट। तो ये दो फेजेस में चला था और उसके बाद तीसरा 2018-19 के टाइम पे ऑपरेशन जैकबूट चला था।
हम्म।
तो ये तीन ऑपरेशंस के तहत ऑब्जेक्टिव ये करा गया था कि हमें Kashmir से ओवरग्राउंड वर्कर के नेटवर्क्स को तोड़ना है। तो जब ये होने लगा तो ज़ाहिर सी बात है कि मिलिट्री प्रेजेंस Kashmir में बढ़ गई थी।
हम्म।
और जैसे जैसे मिलिट्री प्रेजेंस बढ़ेगी तो ज़ाहिर सी बात है कि टेररिस्ट जो अक्रॉस द बॉर्डर आ रहा है या जो टेररिस्ट ओवरग्राउंड वर्कर यहाँ रह रहा है उसके ऊपर आँच आएगी।
हम्म।
तो वो एक आउटबर्स्ट था, रिवोल्ट था जो उरी, पठानकोट इन सब जगहों पर आपको देखने को मिला।
तो ये उसका नतीजा था। और उससे पहले वाला जो सिविलियंस वाला था?
उससे पहले तो सिविलियन चल रहा था 1990 से उनका, तो वो तो मेथडोलॉजी उनकी सेम ही थी।
हम्म। तो उसका क्या कारण था? थाउजेंड कट्स मतलब वो सिविलियंस पे क्यों करना था?
नहीं नहीं, देखो थाउजेंड थाउजेंड कट्स में तो आपको ये चीज़ समझनी है, ये शब्द का प्रयोग जिया उल हक ने किया था सबसे पहले।
क्योंकि उससे अचीव क्या हो रहा था उनका?
और थाउजेंड कट्स में तो Pakistan का ऑब्जेक्टिव सिर्फ यही रहा है कि हमें इंडिया को कॉन्स्टेंटली ब्लीड करना है।
हम्म।
अब वो ब्लीड चाहे हम एक थिएटर खोल के करें या पैन इंडिया करें, वो मैटर नहीं करता है। Pakistan एक लार्जर थॉट प्रोसेस से चलता है, वो एडहॉकिज्म से नहीं चलता है।
हम्म।
हमारे यहाँ पर, हमारे जैसे अगर हम बात करते हैं फॉरेन पॉलिसी वगैरह में, तो हमारी कोई लार्जर विजन नहीं दिखती हमें।
हम्म।
हमारे यहाँ कोई क्राइसिस हो जाता है, हम रिएक्ट करना शुरू कर देते हैं। मतलब मैं अगर आज की डेट में आपसे पूछूं कि भाई मालदीव में अभी इतना इशू चला हमारा उसको लेके, तो मालदीव को लेके आपका पर्सपेक्टिव था ही नहीं कुछ, ठीक है।
हम्म।
मतलब अब कुछ हो गया तो फिर अब आप जो है एडहॉक लेवल पे मेजर्स ले रहे, पर आपको ये चीज़ समझनी है कि जितने भी इंडियन ओशन के ये लिटोरल स्टेट्स हैं, ये आपके लिए, इसके लिए ना आपके पास कोई रिटर्न डॉक्यूमेंट्स नहीं है भारत में। और ये चीज़ अगर आप Pakistan के कॉन्टेक्स्ट में देखो तो उसने हाल ही में, मतलब दो साल पहले 2021-22 में उसने अपनी नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी का एक डॉक्ट्राइन क्रिएट किया। मतलब आप सोचो कि Pakistan हमसे एक कदम आगे है इस चीज़ में, चाहे उसके नेशनल सिक्योरिटी डॉक्ट्राइन की क्रिटिसिज्म हो, that is open to subject to review also, but the fact is कि they have created a document that itself is a very big achievement.
हम्म।
हमारे पास आज की डेट में हमारी सिक्योरिटी पॉलिसी को लेकर कोई डॉक्यूमेंट नहीं है।
हम्म।
फॉरेन पॉलिसी में भी आपने एक शब्द सुना होगा, लुक ईस्ट पॉलिसी।
हम्म।
आप मुझे ये बताओ, आपको पास, हाँ वो नाम लुक ईस्ट था, वो अब एक्ट ईस्ट हो गया, बट आप मुझे ये बताओ, आपने कोई डॉक्यूमेंट देखा सरकार की तरफ से कि what is act east policy, these are the ten things we are going to do under that?
एक्ट ईस्ट हो गया, अब नाम बदल गया। हम्म।
है ही नहीं। ये सब हमारे यहाँ पर ना, वो नरसिम्हा राव ने उस समय साउथ कोरिया में जाके स्पीच दे दी और बोला कि इंडिया मस्ट लुक ईस्ट, तो मीडिया ने बोल दिया जी अब लुक ईस्ट हो गई।
ये पॉलिसी हो गई।
हाँ, और हमारे प्रधानमंत्री अभी गए थे आसियान के समिट में, वहां जाके उन्होंने बोल दिया कि भाई इंडिया मस्ट एक्ट ईस्ट, तो अब वो एक्ट ईस्ट हो गई। भाई आपको एक चीज़ समझनी है कि एडहॉकिज्म से काम नहीं चलता है।
हम्म।
Pakistan हमेशा से कोई एडहॉकिज्म नहीं करता है, इस चीज़ को एक्सेप्ट कीजिए आप, आपकी जो कमी है उसको एक्सेप्ट करना ज़रूरी है।
हम्म।
वो हमेशा एक रणनीति के तहत ऑपरेट किया है उसने, उसने लार्जर थॉट प्रोसेस ये रखा है कि मुझे इंडिया को ब्लीड करना है, मुझे जहां मौका मिलेगा मैं करूंगा।
हम्म।
अब वो Kashmir में मौका मिले, दूसरे सिटीज़ में मौका मिले, चाइना के साथ मिलके कुछ करने का मौका मिले, मुझे वो करना है।
तो ये जो टेररिज्म था जो हमको दिखता था इतना सारा, और 2008 तेरह बारह के बाद ख़त्म हो गया, इसका कारण क्या है कि किस तरीके से, मैं उस सेंस में ही पूछना चाहता हूँ कि अगर इस टाइप से कोई भी देश अगर इस टाइप की चैलेंज को फेस कर रहा है जहाँ पे इतने सारे टेररिस्ट अटैक्स हो रहे हैं, इतने सारे ग्रुप्स बन गए, इतने सारे नेटवर्क्स बन गए हैं, तो उसको तोड़ा कैसे जाए, वो कैसे पॉसिबल हुआ?
नहीं नहीं, पॉसिबल वो इसलिए हुआ क्योंकि हमने आइडेंटिफाई ये करने की कोशिश की कि जो पैन इंडिया लेवल पर जब टेररिज्म पहुंचा था तो वो पहुंचा इसलिए था कि छोटे क्रिमिनल गैंग्स इंडिया में जो थे उनकी मदद लेके ये काम करवाने शुरू किए गए थे।
हम्म।
तो क्रिमिनल गैंगस्टर्स का जो nexus था, माफिया का जो nexus था डोमेस्टिक लेवल पर, उसके बेसिस पे अब आज की डेट में जब हम माफिया की बात करते हैं तो सबके दिमाग में एक ही आता है, दाऊद इब्राहिम मुंबई माफिया। पर आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए, यूपी का अलग माफिया है, बिहार का अलग माफिया है, कर्नाटका का अलग माफिया है, झारखंड छत्तीसगढ़ का अलग माफिया है।
बिल्कुल।
तो हर स्टेट में माफिया मिलेगा आपको, गुजरात में अलग माफिया है, तो आपको हर जगह का माफिया मिलेगा।
हम्म।
तो ये जब माफिया उतारा है टेररिस्ट के साथ काम करने में, और उसके, हाँ इंडिया में हुआ है ये।
ऐसा हुआ क्या?
इनफैक्ट इंडिया मात्र पूरे वर्ल्ड में एक पहली ऐसी कंट्री है जिसमें हम ये कहते हैं कि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम का टेररिज्म से रिलेशनशिप दिखा। ये माफिया को हम ऑर्गेनाइज्ड क्राइम एक शब्द सिक्योरिटी लैंग्वेज में यूज करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो 93 blast was the first point कि organised crime supported a terrorist group to do terrorist activity in India.
But ये और जगह भी हो रहा था, मतलब 93 तो ओपन सबको पता है।
Pan India level पर वही मैं आपको कह रहा हूँ कि 93 became way too open, but the other things have not been opened up by our establishment today.
hmm.
But the fact is कि ये हमें पता भी चला कि ये किस कारण से हुआ, उसको कंट्रोल करने के लिए भी इसके ऊपर शिकंजा कसा गया और ये कंट्रोल भी हुआ।
अच्छा।
क्योंकि जब आप ऑर्गेनाइज क्राइम का लिंक तोड़ते हो टेररिस्ट ग्रुप से, तो फिर टेररिस्ट ग्रुप के पास कुछ सपोर्टिंग स्ट्रक्चर नहीं मिलता उसको।
तो मतलब बा, बाहर का जो व्यक्ति है वो यहाँ पे आके उसके लिए एग्जीक्यूट करना वो बहुत मुश्किल है अनलेस कि कोई होम ग्रोन सपोर्ट।
होम ग्रोन जिस, इसीलिए आप देखो कि हम लोग जनरली ये कहते हैं कि इंडिया में 2004-5 से लेके 2012-13 तक एक जो पूरा फेज था that we study under the theme called the home grown terrorism.
हम्म। हम्म।
तो वो होम ग्रोन टेररिज्म उस समय तो खत्म हो गया था 2013-14 में, पर ये कहना कि होम ग्रोन टेररिज्म इरेडिकेट हो गया इंडिया से, ये गलत है। खत्म हो गया है, सप्रेस हो गया है, पर इरेडिकेट नहीं हुआ है। वो आज की डेट में भी कभी भी रिवाइव कर सकता है, कभी भी रिवाइव कर सकता है।
अच्छा। क्योंकि माफिया है।
क्योंकि आप नहीं नहीं माफिया देखिए दो चीज़ें हैं, एक माफिया है और माफिया को जो सपोर्टिंग स्ट्रक्चर होता है वो होती है एलाइनेटेड पॉपुलेशन लोकल एरिया की।
हम्म।
अब वो एलाइनेट किसी भी कारण से हो सकती है, ज़रूरी नहीं है कि वो एलाइनेट सिर्फ जो है आपके मतलब रिलीजियस कारणों से होगी, इकोनॉमिक कारण से भी हो सकती है, रिलीजियस कारण से भी हो सकती है, सोशल फैक्टर्स भी होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं।
हम्म। हम्म। और
तो आपके पास आज की डेट में भी मैं ये नहीं कहूँगा, देखिए आप फोर्सेबली कंट्रोल कर सकते हैं चीज़ों को। भारत ने आज की डेट में फोर्सेबली ये इंश्योर कर रखा है कि किसी प्रकार का कुछ ऐसा होम ग्रोन मूवमेंट ना हो, पर ये कहना कि वो होम ग्रोन मूवमेंट रूट से इरेडिकेट हो गया, ये गलत है, क्योंकि आपने एलाइनेशन एड्रेस नहीं किया है।
हम्म।
मैं आपको ये चीज़ कह रहा हूँ।
कोई एक एग्जांपल दे सकते हैं जहाँ पे जैसे कोई एलि
आप कोई भी एरिया लीजिए आज की डेट में, आप देखिए कि अभी फॉर एग्जांपल लास्ट ईयर अगर आपको याद हो अक्टूबर नवंबर के महीने में नूह में वायलेंस हुआ था हरियाणा में, तो वो कैसे हो गया?
हाँ।
अगर आपके मान लीजिए सोसाइटी में सब कुछ कुशल मंगल था और सब कुछ बढ़िया चल रहा था, तो एक इतनी ज़बरदस्त एलाइनेटेड पॉपुलेशन का चंक एकदम से निकल के इंस्टेंट लेवल पे वायलेंस कैसे करने लग गया?
हम्म। हम्म।
That proves the fact very clearly कि आपने चीज़ों को अभी ढक्कन लगा के सप्रेस किया हुआ है।
हम्म।
चावल जब तक उबल रहा होता है वो उबल रहा होता है, लेकिन अगर आप चावल को ऊंचे गैस पे रख के छोड़ के चले जाओ तो वो जो कवर होता है उसका शीशा फूट जाएगा एक दिन, और ये कभी भी फूट सकता है।
हम्म।
इस चीज़ को हल्का नहीं लेना चाहिए हमें। मैं फिर वही बोल रहा हूँ कि भारत की सरकारों की तरफ से सबसे बड़ा निकम्मापन ये रहा है कि हमने एलाइनेशन एड्रेस आज तक नहीं किया है।
हम्म। हम्म।
हमें लगता है कम्युनिटी के ऊपर सप्रेशन कर दो और कम्युनिटी को कंट्रोल में रखो तो कम्युनिटी कंट्रोल में रहेगी, और वो कब तक रहेगी इसके ये चीज़ आप डिसाइड नहीं करोगे, वो कम्युनिटी डिसाइड करेगी।
अच्छा, अभी हम
अभी आपने एंटी सी ए प्रोटेस्ट देखे थे जो हुए थे 2019-20 में, आपने दिल्ली में जो उस समय प्रोटेस्ट चले थे, पूरे दिल्ली के जो राइट्स भी हुए वो भी आपने देखे।
हम्म। हम्म।
भाई अगर आप कह रहे हैं कि हर चीज़ आपने सॉल्व कर ली, तो 2012-13 की वो सप्रेस की हुई होम ग्रोन मूवमेंट्स, उनका इंस्टेंट लेवल पे ये रिवाइवल कैसे देखा?
हम्म।
तो ये चीज़ें आपको समझनी है। संदेश खली में भी जो हुआ फॉर दैट मैटर, या कहीं पर भी हुआ, आप कोई भी किस्सा उठाइए, आपको छोटे छोटे स्पार्क्स हर जगह देखने को मिल रहे हैं। हमें प्रॉब्लम ये है कि हम सोचते हैं कि ये चिंगारी है, इसको छोड़ दो, पर चिंगारी से ही कागज़ जलता है।
हम्म।
ये चीज़ समझनी है हमें।
दो जो बहुत बड़े चैलेंजेस जो अभी नैरेटिव वॉर्स जो चल रही हैं, एक तो जो मणिपुर में हो रहा है बहुत समय से वो, और North East को बोला ही जाता था पहले तो बिल्कुल ही एलियनेटेड था, अब थोड़ा सा उनको थोड़ा डेवलपमेंट दिखने लगा है, रोड्स वगैरह अच्छे बनने लगे हैं North East में। दूसरा South India के बारे में भी बहुत बात होती है कि जो नैरेटिव चल रहा है इकोनॉमिक, जो कंपैरिजन किया जाता है कि टैक्सेस जो हैं वहाँ पे ज़्यादा दिए जाते हैं, बट जो मतलब सेंटर है वो पैसे जो खर्च कर रहा है वो यूपी बिहार में ज़्यादा कर रहा है, तो इस टाइप का भी एक आर्ग्यूमेंट आ रहा है। United States of South India वो वाला कॉन्सेप्ट भी चल रहा है। तो ये एक दो जो बड़ी फॉल्ट लाइंस हैं, और इसमें कहीं ना कहीं ये भी लग रहा है कि सिर्फ Pakistan जो है वो सिर्फ एक्सप्लॉइट करने की कोशिश नहीं कर रहा है, और ताकतें भी हैं Pakistan से ज़्यादा बड़ी, वो भी इसमें इन्वॉल्व होने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि कोई भी नहीं चाहेगा कि भारत उस तरीके से इतना बड़ा शक्तिशाली हो जाए कि उसको उसके कंट्रोल में ना रहे और फोर्सेस के। तो ये किस तरीके से आप देखते हैं कि गोइंग फॉरवर्ड दस साल आगे?
दस साल नहीं, मैं तो आपको कह रहा हूँ, आपको जो चीज़ देखने को मिलेगी 2026 तक मिल जाएगी। आपको दस साल वेट करने की ज़रूरत नहीं है। दस साल तक अगर कुछ हुआ तो तब तक चीज़ मटीरियलाइज कर जाएगी। जो होना है वो 2026 तक हो जाएगा।
<laughs> क्या मतलब इतना डरावनी चीज कह रहे हो आप?
नहीं, मतलब आपको चीज़ समझनी है कि 2026 से पहले हमें पार्लियामेंट्री सेंसस को करना है, और पार्लियामेंट्री सेंसस में सबसे बड़ी चीज़ ये होगी कि आपको सीट्स का जो पार्लियामेंट की सीट्स हैं उसका रीएलोकेशन करना है बेस्ड अपॉन द पॉपुलेशन।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये जो आज की डेट में South India की तरफ से जो फ्रस्ट्रेशन दिख रहा है उसका सबसे बड़ा कारण यही है, क्योंकि साउथ इंडियन स्टेट्स को ये पता है कि we will be penalised for taking measures to control population and UP Bihar will be rewarded for not taking measures to control population.
हम्म। hmm.
अगर यूपी में 80 की सीट्स जो आज की हैं, अगर मान लीजिए जो डिलिमिटेशन कमीशन कहती है और वो कहती है कि यूपी की आने वाले समय में 26 के बाद जो है 188 सीट्स हो जाएंगी पार्लियामेंट में, तो आपको सिर्फ यूपी यूपी पे ही फोकस करना है, फिर आपको बाकी इंडिया में क्या लेना देना।
हम्म।
जो होना है वो 2026 से पहले होगा, मैं आपको वो कह रहा हूँ।
बट आइडियली तो अगर डेमोक्रेसी है तो वही होना चाहिए।
डेमोक्रेसी है तो आपको ये चीज़ इंश्योर करनी है कि डेमोक्रेसी में ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर ये होता है कि आपको ये ध्यान देना है कि अगर किसी ने कोई मेजर्स लिए हैं, लेट से कि South India ने मेजर्स लिए हैं, पॉपुलेशन कंट्रोल के मेजर्स लिए हैं उन्होंने और रिजल्ट दिख रहा है वहाँ पे, तो आप उनको रिप्रेजेंटेशन में भी उस तरीके से बैलेंस आउट करो।
हम्म। हम्म।
बट अगर कोई स्टेट मान लीजिए मेजर्स नहीं ले रहा पॉपुलेशन कंट्रोल के, जैसे यूपी बिहार है, इनको नहीं समझ आती लोगों को, एमपी यूपी बिहार राजस्थान को नहीं समझ आती, तो ना समझ होने के बाद आप उनको रिवॉर्ड नहीं कर सकते इस ना समझ की चीज़ को।
हम्म।
आपको ये भी समझना है। अब सरकार उसको किस नज़रिए से देखती है, ये सरकार का रवैया है।
But one person one vote का तो प्रिंसिपल वायलेट हो रहा है ना इधर।
नहीं नहीं, वो तो देखिए आपने खुद का क्रिएट किया हुआ सिस्टम है ना, First past the post system, one person one vote system, ये तो आपके क्रिएटेड है, ये कोई डिवाइन और हेवनली तो है नहीं कि भाई किसी रिलीजियस डॉक्यूमेंट में लिखे हैं।
हम्म। नहीं, क्योंकि फिर उसमें ये उसमें <laughs> ये भी तो आ जाता है ना, जो भाई जो डेमोक्रेसी वाला कॉन्सेप्ट है तो यही है, वन पर्सन वन वोट। और फिर तो हम ये भी कह सकते हैं कि जिसके पास अ, जमीन है उसी को वोट डालने दो।
नहीं नहीं, डेमोक्रेसी नहीं नहीं नहीं, देखो वो तो क्राइटेरिया हो गया, वो तो ये हो गया कि आपने इकोनॉमिक कंडीशनैलिटीज लगा दी।
हम्म।
हम यहाँ पर बात कर रहे हैं पॉपुलेशन की, तो मैं आपको यही कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि South India के फ्रस्ट्रेशन को अगर आपको समझना है तो वो फ्रस्ट्रेशन is जो इकोनॉमिक दिख रहा है आपको, वो इकोनॉमिक नहीं है, वो है एक्चुअल में रिप्रेजेंटेशन का इशू,
हम्म। हम्म। मेन वही है।
मेन वही है उनका, क्योंकि उनको सबको ये पता है कि हमारी सीटें बढ़ने नहीं वाली हैं और उन स्टेट्स ने जिन्होंने किया कुछ काम नहीं है डिलिबरेटली, उनकी सीटें बढ़ने जा रही हैं।
लैंग्वेज का भी एक बहुत बड़ा इशू है।
नहीं, लैंग्वेज तो देखिए पैन इंडिया एक डाइवर्स कंट्री में हमेशा रहेगा, आप कोई लैंग्वेज इंपोज नहीं कर सकते।
हम्म।
आप पंजाब के अंदर जाके ये नहीं कह सकते कि भाई मैं जो है वहाँ पे सड़क पे खड़े होके एक स्ट्रीट वेंडर से तेलुगु में बात करूंगा, आप थप्पड़ खाओगे वहाँ पे। ठीक है, तो language can never be imposed. Let's understand that India is a very diverse country, so we must respect this diversity कि every group has their own language to use.
hmm. हम्म। और नॉर्थ।
तो वो लैंग्वेज उन्होंने सबने अपना एक, मतलब मैं आपको वही कह रहा हूँ ना, these are symptoms that are coming out.
हम्म।
But this is not the disease, the disease is different.
हम्म और North East में?
North East में तो देखिए <laughs> मतलब हमारी जितनी भी सरकारें हैं अभी तक उनका रवैया हमेशा से आज़ादी के बाद से लेके आज तक ये रहा है कि किसी भी पॉपुलेशन को अगर आप शांत करना चाहते हो तो दो चार सड़कें बनाकर, अस्पताल बनाकर उनको चुप करा लो, पर ऐसा होता नहीं है।
हम्म।
ठीक है, सड़कें देख के और बेसिकली थोड़ा सा स्कूल अस्पताल देख के आदमी एक बेसिक नेसेसिटी ऑफ लिविंग में आ जाता है, सर्वाइवल की लड़ाई खत्म हो जाती है।
हम्म।
पर आपको ये चीज़ समझनी है कि उस बंदे का इफेक्टिवली रिक्वायरमेंट क्या है लाइफ का।
हम्म।
North East में सबसे बड़ा चैलेंज हमारे साथ हमेशा से ये रहा है कि हमने North East को एक होमोजिनस यूनिट माना है। हमने कभी भी हेट्रोजिनिटी North East की रिस्पेक्ट नहीं करी है आज तक पिछले पचहत्तर सालों में।
हम्म।
एक तो वहाँ पर बाउंड्री का सबसे बड़ा इशू है, क्योंकि एक भी स्टेट North East का आज की डेट में अपनी बाउंड्री से खुश नहीं है जो 1950 से बनी हुई है।
हम्म। हम्म।
हर स्टेट कहता है कि भाई मेरे आदमी उधर भी रहते हैं, उस एरिया को मेरे पास दो, इस एरिया को मेरे पास दो। तो सबसे पहली चीज़ तो वो है। और आपको दूसरी चीज़ ये समझनी है कि North East के लोग ट्राइबल्स हैं, वो लैंड से उनकी अफिनिटी बहुत है।
हम्म।
तो आप जब लैंड ही उनकी बांट दोगे इस तरीके से तो वो बंदा आपके साथ नहीं जुड़ेगा उस लेवल से।
लेकिन वो कंटेस्ट कंटेस्टिंग क्लेम्स है ना, वो भी तो इशू है ना।
नहीं नहीं, कंटेस्टिंग क्लेम्स हैं, वो बात आपकी फैक्ट है, लेकिन बात ये है कि आपको उस मसले को रिजॉल्व करने के लिए उन स्टेट्स को एकजुट करके बैठना है,
हम्म। हम्म। तो ये दो ये दो अगले पाँच साल में बहुत बड़े इश्यूज होने।
वो ज़्यादा ज़रूरी है। नहीं, North East में मैं नहीं कहूँगा कि वो इतना बड़ा चैलेंज है, क्योंकि North East में तो जो चीज़ें हैं वो अलग चल रही हैं वहाँ पे।
हम्म।
साउथ का इशू सिंपल है, it is the representation of south versus north.
हम्म।
और उसको एक आउटवर्ड ओरिएंटेशन देने का तरीका ये है कि भाई लैंग्वेज का बैरियर क्रिएट कर दो, द्रविड़स्तान क्रिएट कर दो, कर्नाटका विल सेपरेट इसका क्रिएट कर दो, टैक्सेस की बात कर लो, उसमें प्रोटेस्ट कर लो।
टैक्सेस की बात कर दो। हम्म।
तो ये अलग अलग तरीके से आप बेसिकली अपना ग्रीवेंस पोर्ट्रे कर रहे हो।
तो मतलब टैक्सेस वाला इशू या लैंग्वेज।
नहीं नहीं ठीक है, देखो टैक्सेस की बात सिंपल है कि हमारा एक फेडरल सेटअप है।
हम्म।
फेडरल सेटअप में जो टैक्सेस हमारे कॉन्स्टिट्यूशनली सेंटर के पास हैं, जिसका एलोकेशन सेंटर करेगा स्टेट्स को, ये सारी चीज़ें article 280 of constitution finance commission इसके तहत होती हैं।
हम्म।
तो आज की डेट में कोई चीज़ अनकॉन्स्टिट्यूशनली नहीं हो रही है, ठीक है।
हम्म।
और सबसे बड़ी बात आप ये चीज़ देखो कि अगर मैं आपसे पूछूं, आप तो खैर कर्नाटका में बेंगलोर में भी रहे हो, आप मुझे ये बताओ, आप खुद हरियाणा के हो, आप बेंगलोर क्यों गए?
हम्म। हम्म।
हमें क्यों ज़रूरत पड़ती है? क्योंकि हमारे यहाँ पर क्या अपॉर्चुनिटी है आज की डेट में हम कुछ कर सकते हैं। कर्नाटका की आज की डेट में बेंगलोर के केस में अगर आप देखो तो सत्तर परसेंट पॉपुलेशन जो है वो नॉन कर्नाटका की है।
हम्म।
क्यों जा रहा है बंदा वहाँ पे? यूपी से, बिहार से, छत्तीसगढ़ से, झारखंड से काम करने जा रहा है।
भाई अगर इतना ही रेवेन्यू का इशू है जो साउथ के स्टेट्स क्लेम कर रहे हैं, तो ये तो एक क्लियर कट इंडिकेशन है कि नॉर्थ के स्टेट्स का निकम्मापन था फिर।
निकम्मापन भी था और एक एक फेज में जब हम सेवेंटीज, सिक्सटीज, सेवेंटीज, एटीज़ की बात करते हैं तो इंडस्ट्रीज का जो सेंटर की बात करते हैं ना, तो वो भी एक फोकस जो था वो साउथ में ज़्यादा था।
नहीं नहीं, इंडस्ट्री की अगर आप इकोनॉमिक्स में हमारी पॉलिसी पढ़ते हैं तो एक चीज़ तय है कि हमारा यहाँ पर एक रीजनल इम्बैलेंस ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन हमेशा से रहा है, और ये हमने इसलिए किया है क्योंकि हम लोग वो ब्रिटिश माइंडसेट से ही नहीं बाहर आ पाए।
हम्म। हम्म।
तो जो कॉलोनियल माइंडसेट था कि भाई इंडस्ट्री वहाँ लगाओ जहाँ से रॉ मटेरियल मिलता है और आप किसी तरीके से उसको प्रोसेस करके या तो सेल कर लो या एक्सपोर्ट कर लो, तो वो माइंडसेट अभी तक चेंज नहीं हुआ।
हम्म। हम्म।
और आज की डेट में भी अगर आप देखो, अगर आप आज भी देखते हो तो महाराष्ट्र और गुजरात में मेन इशू क्या है इस मोमेंट पे? अगर आप महाराष्ट्र में जाओ तो मराठी अस्मिता का सबसे बड़ा इशू उठ चुका है कि महाराष्ट्र की सारी इंडस्ट्री उठ के गुजरात चली गई है।
हम्म।
तो वो कह रहे हैं कि भाई हमारी ऐसी क्या कष्ट थी या गलती थी कि वो आपने इंडस्ट्री वहाँ भेज दी, हमारे पास कोई कमी थी?
हम्म।
Maharashtra has been one of the top performing states in India अगर आप देखो इंडस्ट्री वाइज और एनी अदर वाइज। तो ये जो छोटे छोटे फॉल्ट लाइन्स हैं, आपको ये समझने हैं कि ये कितने over a period of time बड़े होंगे।
क्योंकि उनको प्ले अप तो किया ही जाएगा जो आपके एनिमी कंट्रीज।
नहीं नहीं, प्ले अप तो हंड्रेड परसेंट किया जाएगा। देखो, और मैं हमेशा से एक चीज़ बोलता हूँ, खैर जो लोग पता नहीं <laughs> मतलब उनको पसंद नहीं आती, बट जो सच है मैं तो वो बोलता हूँ, कड़वा जितना मर्जी लगे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैं किसी का एजेंडा नहीं चलाता यहाँ बैठ के।
हम्म।
Fact of the matter is कि आपको जब तक ये चीज़ समझ नहीं आएगी कि आपका सबसे बड़ा दुश्मन america है, Pakistan नहीं है, तो तब तक आप जो है इस चीज़ को नहीं समझोगे।
ये तो मैं मानता हूँ। <laughs>
हमारा जो एटीट्यूड है ना, america के आगे लेट जाओ, उसको मतलब चरण चुंबक बन जाओ america के आगे, हमें ये चीज़ समझनी है कि यार जब तक हम इस चीज़ को ओवरकम नहीं करेंगे ना अपनी साइकी में, तब तक हम इस देश में रह के प्रगति नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
आपका अगर सबसे बड़ा सांप जिसके साथ आप मतलब गले में डाल के उसको घूम रहे हो और ये सोच रहे हो कि ये सांप मेरा पेट है ना, वो america है,
क्योंकि उसका कहीं पे भी आप कोई भी फॉल्ट लाइन देख लो, उसका जरूर आपको हाथ नहीं पूरा पैर मिलेगा उसमें।
उसका आप, मैं मैं आपको एक सिंपल सी चीज़ कहता हूँ कि मतलब अगर आप एक देशभक्त आदमी हो, मैं एक अगर एक देशभक्त आदमी हूँ, आप क्या कभी ज़िंदगी में देशभक्त होने के बाद एक ऐसी पावर से एंगेज करने की बात भी करोगे, वो पावर जो आपके पानी के बगल में एक न्यूक्लियर जहाज लाकर जिसमें न्यूक्लियर वेपन रख के आपको धमकी दे रही है कि मैं आज तेरे को न्यूक्लियर बम से उड़ा दूंगा। ये चीज़ 1971 में हुई है।
हम्म।
यूएस का USS Enterprise aircraft carrier India के बे ऑफ बंगाल में आकर america ने हमें धमकी दी थी कि अगर तुमने ईस्ट Pakistan में ऑपरेशंस बंद नहीं किए तो हम तुम्हारे ऊपर न्यूक्लियर बम दागेंगे।
हम्म। हम्म।
मैं आपसे ये पूछता हूँ कि आज की डेट में हमारी सरकार की हैसियत क्या है किसी भी सरकार की, चाहे वो न्यूक्लियर डील करने वाले हों या ये आज वाले हों, कि भाई तुम america के आगे जाकर इतने वो बन जाओ।
हम्म।
इस पॉइंट को आप भूल सकते हो।
बिल्कुल।
आप वैसे बात करते हो कि हमारी अस्मिता पे अफेक्ट हो गया, हमारे प्राइड पे अफेक्ट हो गया, ये आपका प्राइड नहीं था।
हम्म।
वो कंट्री जो आपको थ्रेटन कर रही है
और ऐसा नहीं है कि उनका बिहेवियर चेंज हो गया है। आज भी आप देखो, आज भी आप देखो, चाहे खालिस्तान का प्रॉब्लम हो, वहाँ पे पन्नू को किस तरीके से शरण दे रहे हैं वो लोग, चाहे आपका ये और पूरा इंटेलिजेंस भी पक्का उन्होंने ही दिया होगा कनाडा को कि तुम उठाओ।
हमेशा से ये रहा है।
और उसके बाद चाहे साउथ का जो है सारा का सारा जो नैरेटिव आ रहा है साउथ में, चाहे टैक्सेस से रिलेटेड है, चाहे आपका लैंग्वेज से रिलेटेड है, चाहे आपका कास्ट से रिलेटेड है, वो कहाँ से आ रहा है? वो यूएस की आईवी लीग जो यूनिवर्सिटीज़ है वहाँ से आ रहा है। वहाँ पे जो रिसर्च हो रहा है वो यहाँ पे फ्लो डाउन हो रहा है।
देखो, मैं आपको एक फैक्ट बात ये बताना चाहता हूँ कि हमारे देश के जो लोग हैं, I am very sorry to use this language, but हम लोग नौकर लाइक लोग हैं, ठीक है ना।
हम्म।
हमारे पास ये आदत रही है हमेशा कि हम जब तक जूता नहीं खाते हम काम नहीं करते।
हम्म।
और ये आपको सुन के बड़ा दिक्कत होगी और डाइजेस्ट करने में भी प्रॉब्लम होगी कि जब आपको ये पता है कि america का व्यवहार ये है, पहली बात आप उससे ट्रेड क्यों करते हो? आप कहते हो बातें आत्मनिर्भर की, बनो आत्मनिर्भर, करो ना खुद यार, क्या होगा, बीस साल फालतू लगेंगे, किस बात का डर है तुम्हें? अपने बंदों को america भेजना बंद कर दो। सारे के सारे आपके इंजीनियर उठ के South India से लेके हर जगह से लेके आज की डेट में america जा रहा है। ये आपका जो ब्रेन ड्रेन हो रहा है, ये बंदे को यहाँ पर अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही। आप इस बात में मतलब you are being proud of the fact कि यार गूगल का सीईओ, मास्टर कार्ड का सीईओ इंडियन है। शर्म आनी चाहिए आपको कि वो बंदा वहां जाके अपॉर्चुनिटी क्लेम कर रहा है। ये बंदा एक इंडियन ब्रांड का सीईओ क्यों नहीं है? क्या हमने पचहत्तर साल में इस पॉइंट को कभी सोचा है?
हम्म।
हम कॉन्ग्रेचुलेटरी ट्वीट्स कर देते हैं कि भैया मास्टर कार्ड का सीईओ इंडियन बन गया, गूगल का सीईओ इंडियन बन गया। अरे आपका गूगल कहाँ है? आपने ऐसा क्या क्रिएट कर दिया इंडिया में कि आपके आदमी को बाहर जाके ये काम करना पड़ रहा है? आप सोचिए।
हम्म।
तो हमें ना एक फंडामेंटल कोर्स करेक्शन की रिक्वायरमेंट है टू फर्स्ट अंडरस्टैंड कि what exactly does America want out of us.
Hmm.
And let's be very clear, America doesn't want good out of us,
hmm.
it doesn't want good. वो आपके सामने एक गेम खेल रहा है। america की अगर आप इतिहास को पढ़ते हो, उसका लाइफ लॉन्ग हिस्ट्री यही है, यूज एंड थ्रो। उसने Pakistan को यूज एंड थ्रो किया है, चाइना को यूज एंड थ्रो किया है, अफगानिस्तान को किया है, हर कंट्री को किया है।
हम्म। खैर चाइना ने तो उसको यूज एंड थ्रो वाली बात कह कह सकते हैं, अगर वो सक्सेसफुल हो गया एक्सपेरिमेंट उनका, उन्होंने तो बहुत यूज़ किया है america को।
नहीं, बिल्कुल है, उन्होंने भी यूज किया है और america ने भी यूज किया है, दोनों ने एक दूसरे को यूज किया है।
हम्म।
आपकी बारी है, आप वैसे ही बन रहे हैं।
अ, ये वही वाली बात है ना, आपने कहा ना कि कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं है, कोई भी स्ट्रेटेजिक विजन नहीं है कि हम 20 साल में हम हम या हाँ, हम तो पाँच साल की भी कहाँ करते हैं, मतलब जो आपने जैसे कहा कि स्टेटमेंट दे दिया तो वो पॉलिसी हो गई।
हम पाँच साल की बात करते हैं।
तो अगर आप 20 साल की बात करो कि भाई यूएस से हमको ये ये एक्सट्रैक्ट करना है लेकिन इतना ही करना है, हमको चाइना से इतना ही करना है, हमको ये इस कंट्री का इतना ये विजन बना के ये पांच चीज़ें हमको यहाँ पे करनी है, तो ये वाला जो विजन है रोड मैप ये है ही नहीं। तो पहले तो आपको स्ट्रेटजी नहीं है तो टैक्टिकल कहाँ से आएगा?
देखो इसको यहाँ पे दो चीज़ें होती हैं। एक एक हम लोग कॉन्सेप्ट जो बात करते हैं that is called comprehensive national power.
हम्म।
आज की डेट में आप हमारे किसी भी सेल्फ प्रोक्लेम्ड स्ट्रेटेजिक एक्सपर्ट से बात करो, यूट्यूब के माध्यम पे बहुत दिखते हैं, आपको पता होगा, तो आप कभी उनके सामने ये शब्द का प्रयोग करना कि what is comprehensive national power of India and how does India want to boost it, आपको आंसर नहीं दे पाएगा।
<laughs> हम्म।
आज की डेट में आप अगर किसी रिटायर्ड अधिकारी को भी पकड़ लोगे जो फॉरेन सर्विस का हो या मिलिट्री का हो या इंटेलिजेंस का हो ना, तो वो आपको आंसर नहीं दे सकता। वो आपको एक आइडियोलॉजिकल आंसर देगा, India must engage with US. कमाल है यार, आपकी कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल पावर उसको बढ़ाने के लिए you must engage with US.
हम्म।
अजीब चीज़ है यार। आपकी कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल पावर सर आपकी पॉलिसी से बढ़ेगी, यूएस की पॉलिसी से नहीं बढ़ेगी। तो ये जो फंडामेंटल फ्लॉ है हमारी थिंकिंग में कि जब तक हम दूसरे पे निर्भर नहीं होते तब तक हमारा विकास नहीं हो सकता ना। आपको अपना विकास खुद करना है।
लेकिन हम यूज तो कर ही सकते हैं ना इनका, जैसे चाइना ने किया।
आप यूज करो आज की डेट में सब करो, कौन मना कर रहा है आपको, पर यूज उस लिमिटेड तरीके से करो कि अगला आपका दुरुपयोग ना कर पाए।
हम्म। हम्म, बिच मत जाओ उनके आगे।
तो वो जो हमारा एटीट्यूड है वो अभी बदला नहीं है, <laughs> वो शायद पता नहीं कब तक नहीं बदलेगा। पर जितना आप, मैं आपको फंडामेंटली एक सिंपल चीज़ बता रहा हूँ कि जितना आप यूएस से एंगेज करोगे, जितना आप यूएस को बढ़ावा दोगे, जितना आप यूएस को अपनी कंट्री में घुसने का मौका दोगे, आप उतने ही कमज़ोर होगे दिन पर दिन।
हम्म। हम्म।
क्योंकि वो आपकी कंट्री में घुस के एक दिखावे के सामने आ रहा है कि मैं तुम्हारे लिए ये करना चाहता हूँ, पर उसका वो ट्रू इंटेंशन नहीं है। आज की डेट में वर्ल्ड में सिर्फ दो देश हैं जो इंडिया के साथ अगर कहें कि एक ट्रू इंटेंशन से एंगेज करते हैं तो वो है इसराइल और रशिया। इनके कोई छुपे हुए इंटेंशन नहीं।
फ्रांस भी नहीं।
नहीं, फ्रांस तो एक स्कैमस्टर स्टेट है, I am sorry to say that, but France एक फ्रंट ऑर्गेनाइजेशन है सिर्फ करप्शन प्रोसीड्स को टैकल करके ग्लोबल मनी लॉन्ड्रिंग nexus की, तो फ्रांस की बात हम ना करें तो बेटर है।
उसके लिए तो फिर एक अलग एपिसोड करना पड़ेगा।
हाँ, बट ये है कि the two countries that have true intentions for India's welfare are Israel and Russia. ये कभी आपको धोखा नहीं देंगे। अगर कुछ आपसे नहीं पसंद होगा ये मुंह पे बोलेंगे आपको, पर आपको धोखा नहीं देंगे, आपके साथ खेल नहीं खेलेंगे ना। इन्होंने कभी जिंदगी में खेला ना आगे कभी खेलेंगे, क्योंकि ये ईमानदार लोग हैं, ये छल कपट की कूटनीति या विदेश नीति नहीं करते।
इसराइल भी।
इसराइल एक चीज़ जानता है कि जब पूरे वर्ल्ड में यहूदी लोगों का प्रोसिक्यूशन हो रहा था तो पूरे विश्व में उस समय एक ही देश था जहां पर यहूदियों को वेलकम करके उनका प्रोसिक्यूशन रोका गया था, और वो इंडिया है। और आज की डेट में हम लोग जब geopolitics की बात करते हैं तो एक शब्द हम प्रयोग करते हैं, हिस्टोरिकल कॉन्शियसनेस।
हम्म।
हम कहते हैं कि सबसे ज़्यादा अगर हिस्टोरिकली कॉन्शियस कोई रेस है, ह्यूमन रेस, तो वो ज्यूज़ की है।
हम्म।
वो भूलते नहीं है अपने पास्ट को।
हम्म।
आज की डेट में भी उनको पास्ट याद दिलाया जाता है।
याद करवाया जाता है कि याद रखना वो लोग जिन्होंने आपका साथ दिया था और वो लोग जिन्होंने नहीं दिया था।
हम्म। और रशिया का?
रशिया का सेम है। रशिया का खैर कोई प्रोसिक्यूशन नहीं था, पर रशिया ने ये चीज़ हमेशा देखी है कि इंडिया ने हमारा साथ दिया, हमने उनका साथ दिया। उन्नीस सौ इकहत्तर में भी जब यूएसएस एंटर, ठीक है, स्कैम कौन नहीं करेगा?
बट उन्होंने स्कैम तो बहुत किया हमारे साथ। हम्म।
आपको क्या लगता है कि इसराइल स्कैम नहीं करेगा या रशिया स्कैम नहीं करेगा? तो ये कहना कि स्कैम नहीं, देखिए जहाँ पर पैसा है वहाँ पे इंसान की लालच।
At fundamental level you are saying कि वो जो इंटेंशन है मतलब वो नॉर्मल जो बिहेवियर है वो रहेगा।
देखिए आपको, आप जब आप बात करते हैं रशिया के केस में, मैं मानता हूं कि आप ये कहना की कोशिश कर रहे हैं कि कोल्ड वॉर का जो पीरियड था, शीत युद्ध वाला, उस समय रशिया का इंटेलिजेंस लेवल पर इंडिया में पेनिट्रेशन बहुत था, वो आज भी है। तो वो रशिया का नहीं है तो आज यूएस का है। मैं आपको अगर एक फैक्ट बताऊं कि जो चीज़ रशिया ने 1950 से 1990 में इंडिया में की है, 1990 से 2024 16 मार्च, वो चीज़ यूएस ने की है। तो what is the difference? There is no difference.
मतलब आप कह रहे हैं कि यूएस इंटेलिजेंस एजेंसीज का जो पेनिट्रेशन है भारत की सरकार में या उनके अधिकारियों में वो उस उस लेवल का है।
अगर उस लेवल का ना होता तो आपके रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के जॉइंट सेक्रेटरी लेवल के अधिकारी डिफेक्ट करके यूएस नहीं जाते। लाइव प्रोसीडिंग्स जो हैं वो टेलीकास्ट करके america को, CIA को ना पहुंचाते raw की मीटिंग्स में।
ये का
मैं उन चीज़ों में नहीं जाना चाहता।
ये कब हुआ है? ये कब हुआ?
ये हुआ है 2004 में, 2003 में सॉरी, और 2003 में भी आप देख लीजिए कि कौन सी सरकार थी और उस समय क्या क्या चल रहा था।
हाँ। जो डिफेक्ट हुए थे हाँ। हम्म।
पर द फैक्ट इज़ कि मैं ये कहता हूँ कि जो लोग रशिया को ब्लेम कर रहे हैं वो यूएस को नहीं देख रहे हैं। तो आपको ये चीज़ समझनी है कि जो चीज़ रशिया ने की है, और मैं मानता हूँ की है उसने, मैं मना नहीं कर रहा।
हम्म।
कोल्ड वॉर में जिस लेवल की एसेट नर्चरिंग उसने की थी वो हाईएस्ट लेवल तक थी, और आज की डेट में वो यूएस करता है, बस फ़र्क यही है।
<laughs>
आपका ज़मीर, आपकी आत्मा और वो कहाँ है वो वो सब हम जनता पे छोड़ सकते हैं जज करने के लिए।
अब आप जज कर लीजिए। <laughs> सर बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और बहुत नॉलेजेबल था और I am sure कि बहुत सारे लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिला होगा।
Thank you जी।
आ, बहुत सारे कॉन्वर्सेशंस करने हैं ये पहला कॉन्वर्सेशन था out of many but next time जब भी आपको समय मिलेगा तो हम ज़रूर मिलते रहेंगे और आपसे सीखते रहेंगे।
बिल्कुल डेफिनेटली जी, <laughs> पक्की बात, हंड्रेड परसेंट। धन्यवाद, thank you so much.
Thank you sir नमस्ते।